नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा North East India, उत्तर पूर्व भारत में insurgency के पूरे इतिहास के बारे में। हर राज्य में कौन से मेजर इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं, insurgency की शुरुआत क्यों हुई उस राज्य में और क्या उसको ठीक करने के लिए भारत सरकार कर रही है, क्या किया जा सकता है, क्या कॉजेज हैं, ये सब कुछ हम जानेंगे डिटेल में। स्टेट बाय स्टेट हम कवर करेंगे जितने भी मेजर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन सभी को। तो ये लेक्चर internal security के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चाहे कोई भी exam हो जहां पर internal security पूछा जाता है, उसमें आपको ये नॉलेज, ये जानकारी होनी ज़रूरी है। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर Mahipal Rathore हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं और इसी नाम से आपको मेरा टेलीग्राम चैनल भी मिलेगा, जहां पर आपको इस लेक्चर का और साथ ही साथ मेरे सभी दूसरे लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड करने को मिल जाएंगे। अगर आप एक UPSC IAS exam के एस्पिरेंट हैं तो आपके लिए StudyIQ लेकर आया है एक स्मार्ट कोर्स। इस स्मार्ट कोर्स की मदद से आप घर बैठकर हज़ारों वीडियोस को देख सकते हैं, प्लस अन्य बहुत सारे फीचर्स हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कोर्स बहुत ही कम दाम पर उपलब्ध है। इसका जो प्राइस है वो ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के प्राइस के मुकाबले हार्डली टेन परसेंट है और यहाँ पर आपको ई एम आई ऑप्शन भी अवेलेबल होगा। इस कोर्स को आप मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं और कंप्यूटर या लैपटॉप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। आपको डिटेल जानकारी चाहिए तो study I Q dot com visit कीजिए। तो इस लेक्चर में मैं आपको North East India में जो अलग-अलग राज्य हैं उनमें insurgency के इतिहास के बारे में बताऊंगा। उसके बाद हम स्टेट वाइज हर राज्य के अंदर हम देखेंगे कि कौन-कौन से मेजर ग्रुप्स हैं जो अभी insurgency में इन्वॉल्व हैं। उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि कॉजेज़ क्या हैं, North East India में इतने इंसर्जेंट्स ग्रुप क्यों हैं, और फाइनली गवर्नमेंट का क्या अप्रोच रहा है insurgency को सॉल्व करने के लिए, वो भी हम जानेंगे। तो ये थोड़ा सा लंबा लेक्चर होगा, आई थिंक अराउंड, uh, दो घंटे के आसपास इसका समय होगा। तो शांति से बैठिए, इसको पूरा देखिए, तभी आपको पूरी तरह से ये टॉपिक समझ में आएगा। तो थोड़ा सा एक हिस्टोरिकल ओवरव्यू ले लो North-east का। सबसे पहले ये देखो आज का मैप कि आज उत्तर पूर्व कैसा दिखता है। I am sure आपने मैप देखा होगा, लेकिन फिर भी देखो मैप से आपको क्या-क्या इन्फॉर्मेशन इंटरप्रेट होनी चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। जब भी मैप देखो North-east का, सबसे पहले कैपिटल्स तो बहुत ही बेसिक है, कैपिटल याद नहीं है तो आप बहुत बड़ी, अ, दुविधा में है। कैपिटल्स तो आपको बिल्कुल याद होनी चाहिए, स्कूल लेवल की बातें हैं ये। North-east में वैसे टेक्निकली एट, आठ स्टेट्स आते हैं, लेकिन अगर सिक्किम को हटा दो तो सेवन सिस्टर्स के अंदर कौन से स्टेट हैं? अरुणाचल, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा। तो ये वाले स्टेट कहलाए जाते हैं सात सेवन सिस्टर्स के अंदर। अब इनके अंदर भी ये बात याद रखो कि इनका ओवरऑल इवोल्यूशन कैसे हुआ है। पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया का लेक्चर याद है आपको? तब मैंने आपको ये मैप दिखाया था और बताया था कैसे एक एक स्टेट किस किस साल में बना था। वहाँ पे एक मैप भी था जिसमें North-east के ईयर्स मैंने मार्क करके आपको बताए हुए थे, ये स्टेट इस साल में बना। तो देखो बेसिकली ब्रिटिशर्स के टाइम पे असम था। अब असम के अंदर ये सारा एरिया एक साथ असम में आता था। मणिपुर बस प्रिंसली स्टेट एक अलग था, सिक्किम अलग प्रिंसली स्टेट था और त्रिपुरा अलग। उसके अलावा पूरा North-east एक असम के अंडर में गवर्न होता था।
और असम के अंदर भी ये जो अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है इसे north east frontier agency NEFA के तहत एडमिनिस्टर किया जाता था, लेकिन ये नेफा यहाँ असम में जो बैठता था पॉलिटिकल एजेंट वही संभालता था। और आज़ादी के बाद भी कुछ साल यही अरेंजमेंट बना रहा। भारत सरकार ने भी यही अरेंजमेंट रखा कि असम का गवर्नर ही नेफा और साथ साथ ये नगा हिल डिस्ट्रिक्ट्स और जो मणिपुर, उसके साथ ही ये मिजोरम वाला जो एरिया है, इन एरियाज को गवर्न करता था। तो ये बैकग्राउंड बना रहा। अब आप आज के ज़माने के हिसाब से अगर देखो तो आपको पहले तो ये देखो कि म्यांमार के साथ बॉर्डर्स किस किस के हैं, अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम के। फिर एक चीज़ और याद रखना कि नागालैंड और अरुणाचल बॉर्डर शेयर करते हैं। असम दो जगह बांग्लादेश के साथ बॉर्डर शेयर करता है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। फिर त्रिपुरा दो स्टेट्स, असम और मिजोरम, इन दो स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर करता है और बाकी तीन तरफ से ये बांग्लादेश से घिरा हुआ है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। अगर आपसे पूछा जाए कि मिजोरम के साथ सबसे लंबा बॉर्डर, मिजोरम किस राज्य के साथ सबसे लंबा बॉर्डर शेयर करता है, आई एम सॉरी किस देश के साथ, तो उसका आंसर होगा म्यांमार। तो म्यांमार के साथ भी बॉर्डर है और यहाँ पे बांग्लादेश के साथ भी बॉर्डर है मिजोरम का, दोनों तरफ। लेकिन लंबा बॉर्डर किसके साथ है? म्यांमार के साथ। तो ध्यान रखिए, डायरेक्टली पूछी जाती हैं, चाहे एग्जाम्स हों आर्मी से रिलेटेड, सीडीएस, एनडीए या फिर यूपीएससी रिलेटेड एग्जाम, सब में। और खास करके जो आर्मी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये ग्रुप डिस्कशंस और साथ साथ में एसएसबी में जो इंटरव्यू होता है दोनों के अंदर ये बहुत पूछा जा सकता है। तो आपको बेसिक नॉलेज सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस का, जो भी इंसर्जेंसीज हैं, कौन सा ग्रुप लीड कर रहा है, इन सब के बारे में आपको डिटेल जानकारी होनी चाहिए। तो इस लेक्चर को थोड़ा ध्यान से सुनिए। ये और कश्मीर जितने भी सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज हैं वो आपको बहुत ध्यान से देखना है। तो ये मैप भारत का हम पहले भी देख चुके हैं, फिर से एक बार आपको मैंने दिखा दिया, ये रिवाइज करा दिया कि आसाम पूरा एक था, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी था उसमें, और धीरे धीरे पॉलिटिकली ये राज्य अलग हुए हैं। आज़ादी के पहले इस पूरे एरिया में लगभग सौ से भी ज़्यादा ट्राइबल ग्रुप्स रहते थे और इनकी भाषाएं, कस्टम्स, कल्चर सब अलग था, हेरिटेज अलग था। यानी बीस-बीस किलोमीटर पे भाषा बदल जाएगी, कस्टम्स बदल जाएंगे। नगा लोग भी हैं तो नगा ट्राइब्स भी बहुत सारी ट्राइब्स होती हैं, तो सबके कस्टम्स, भाषाएं सब कुछ अलग है। अब ब्रिटिश काल में जितने भी ये एरियाज थे ये मेनली ट्राइबल पॉपुलेटेड ही थे, इनमें बाहर के लोग बहुत कम थे। जैसे आज आप जाओगे तो फिर भी आपको कोई बंगाल का या आसाम का उन एरियाज में काम करता हुआ मिल जाएगा, रहता हुआ मिल जाएगा, लेकिन उस समय पूरी तरह से जो आबादी थी वो ट्राइबल थी और जो नॉन ट्राइबल्स थे उन्हें अंग्रेज़ यहाँ पे आने नहीं देते थे। तो नॉन ट्राइबल्स का ना यहाँ कोई बिजनेस था, ना कोई ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट था। और ब्रिटिशर्स ने भी इस व्यवस्था को बनाए रखा ये कहकर कि हम आदिवासी परंपराओं के साथ छेड़छाड़ नहीं चाहते हैं, तो ना ही किसी बाहर वाले को जाने दिया जाता था। यानी अगर आप बनारस या कलकत्ता के कोई व्यापारी हैं, आप चाहें कि मैं कोहिमा में जाके व्यापार करूं, पॉसिबल नहीं था, अंग्रेज़ अलाउ ही नहीं करते थे। तो ये ब्रिटिश कालीन समय में नॉर्थ ईस्ट को एक तरह से अलग थलग रखा गया। आसाम तक फिर भी ठीक है, लेकिन ये जो हिल डिस्ट्रिक्ट्स थे, ट्राइबल एरियाज थे, उन्हें पूरी तरह से अलग थलग रख करके रखा जाता था। ये एक डेलिबरेट पॉलिसी थी और बाहर के लोगों को यहाँ पे ज़मीन खरीदने का भी परमिशन नहीं थी।
लेकिन दूसरी तरफ ब्रिटिश सरकार ने क्या करा, क्रिश्चियन मिशनरीज को यहाँ पूरी खुली छूट दी। तो इसी कारण यहाँ पे कई क्रिश्चियन मिशनरीज एस्टैब्लिश हुए 19वीं और 20वीं सदी में। उन्होंने स्कूल बनाए, हॉस्पिटल बनाए, चर्चेस बनाए, अंग्रेजी भाषा लेकर आए और साथ ही साथ कन्वर्जन भी किए। तो आज अगर आप देखोगे तो भारत में जो सबसे ज़्यादा क्रिश्चियन पॉपुलेशन है परसेंटेज वाइज वो इन राज्यों में है। नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, ये सभी जो राज्य हैं इनके अंदर 85-87% प्लस पॉपुलेशन क्रिश्चियन है। तो इन राज्यों में क्रिश्चियनिटी काफ़ी फैल गई। और मणिपुर में भी साइजेबल क्रिश्चियन पॉपुलेशन है। लेकिन ये जो तीन राज्य हैं नागालैंड, मिजोरम और मेघालय, ये ओवरवेलमिंगली क्रिश्चियन है। तो ये देश के तीन एकमात्र ये देश के तीन राज्य हैं जिनके अंदर मेजॉरिटी पॉपुलेशन क्रिश्चियन होगी। तो अब आप ये समझिए कि क्रिश्चियन मिशनरीज को यहाँ आने दिया गया, तो उसके कारण एक तो यहाँ पे मॉडर्न आइडियाज़ भी आए, तो काफ़ी मॉडर्न है सोसाइटी, इतनी पिछड़ी हुई नहीं है। लेकिन साथ ही साथ जो नेशनलिज्म है उसकी आंधी यहाँ तक नहीं पहुँच पाई। जो भारत का आज़ादी का आंदोलन था, प्रो इंडिपेंडेंस आंदोलन था, वो ट्राइबल एरियाज तक पहुँच नहीं पाया। तो इस तरह से जो मुख्य धारा से एक कटाव की भावना है वो इस क्षेत्र में रही कि हम मुख्य धारा से जुड़े हुए नहीं हैं। ऑब्वियसली बात है, जब जब एक तरफ तो भारत छोड़ो आंदोलन हो रहा है 1942 में और दूसरा उसकी कोई खबर ही यहाँ पे नहीं है, तो फिर थोड़ा सा कटाव तो महसूस होगा ही होगा। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अंग्रेज़ों के खिलाफ कभी बगावत नहीं हुई। रानी गाइडिनलियू की का इतिहास याद है आपको? इस तरह के कई अंग्रेज़ों के खिलाफ आप देखेंगे बगावत हुई, लोगों ने विद्रोह भी किया, लेकिन वो कांग्रेस वाला और जो अन्य पार्टियों का जो मेन स्ट्रीम नेशनल मूवमेंट था, हमारा भारत का राष्ट्रीय आंदोलन था, उससे यहाँ पे इतना जुड़ाव नहीं था, या उसके अनुसार या उस नेशनल मूवमेंट के साथ साथ यहाँ पे आंदोलन नहीं होते थे। जैसे पूरे देश में सिविल डिसोबीडियंस चल रहा है तो नॉर्थ ईस्ट में नहीं चल रहा था। उसका कारण क्या था? आइसोलेशन, कि ब्रिटिश इस पूरे एरिया को आइसोलेट करके रखते थे। तो इसीलिए यहाँ पे political, cultural, social, geographical, religious कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं था आदिवासी जन, यहाँ की आदिवासी आबादी का दूसरे भारत के हिस्सों से। तो इसीलिए जो भारत की आज़ादी का आंदोलन है उसका यहाँ पे काफ़ी कम इम्पैक्ट पड़ा। और इसीलिए ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि जब भारत आज़ाद हुआ तो वही फीलिंग उस क्षेत्र में नहीं थी। जो नॉर्थ ईस्ट का एरिया है उस क्षेत्र में वो सेम भावनाएं नहीं थी। उनके लिए ये था कि पहले हम पे अंग्रेज़ राज कर रहे थे, आज हम पे एक दिल्ली की सरकार राज कर रही है, फ़र्क उतना ही है, हमारा खुद का रूल नहीं है, सेल्फ रूल नहीं है, ये वाली भावना थी। फिर भारत ने की भारत की सरकार ने क्या किया, आज़ादी के बाद पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट बढ़ाने की कोशिश करी और ट्राइबल पॉलिसी लेकर आए, स्पेशल ट्राइबल पॉलिसी पॉलिसी लाए। सिक्स शेड्यूल अगर आपको याद हो, सिक्स शेड्यूल कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के लिए लाया गया था और कई जगह ये प्रावधान करे गए कि इन्हें स्वायत्तता दी जाए, सेल्फ रूल दिया जाए, ऑटोनॉमस हिल काउंसिल्स बनाई जाए, डिसेंट्रलाइजेशन दिया जाए। कई नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में हिल काउंसिल्स बनी हुई हैं, तो डिस्ट्रिक्ट और रीजनल काउंसिल्स बनाने से क्या है कि स्वायत्तता दी गई, उनके खुद के अधिकारों को उन्हें ही दे दिया गया कि आप अपने आप को एडमिनिस्टर कर सकते हैं, लोकल कानून बना सकते हैं, इस तरह के काफ़ी अधिकार दिए गए। तो इनिशियली केवल एक राज्य था असम और एक यूनियन टेरिटरी थी नेफा। पहले नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी जो है वो कहाँ से एडमिनिस्टर होती थी? असम से, असम का गवर्नर एडमिनिस्टर करता था। फिर 72 में नेफा को ट्रांसफर कर दिया यूनियन को, तो डायरेक्ट यूनियन टेरिटरी बन गई और 87 में अरुणाचल प्रदेश बना दिया गया उसे।
ठीक है, 87 में अरुणाचल प्रदेश एक राज्य का दर्जा पा गया। तो जहाँ पे दूसरे देश के जो एरियाज़ हैं उनमें इतना डेवलपमेंट हो रहा था, उतना इन एरियाज़ में डेवलपमेंट भी नहीं हुआ। और इसका एक बहुत बड़ा कारण ज्योग्राफी भी है कि इस एरिया की ज्योग्राफी बहुत ही टिपिकल है, हिली एरिया है, बारिश बहुत होती है, जंगल हैं, तो यहाँ पे रोड्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, कम्युनिकेशन ये सभी बनाना, डेवलप करना बहुत मुश्किल है। तो सबसे पहले 50 के दशक में ए जेड फीजो के नेतृत्व में नागालैंड में बगावत शुरू होती है, आंदोलन शुरू होता है। बगावत कहना गलत होगा, आंदोलन शुरू हुआ था कि एक स्वायत्तता चाहिए, आज़ाद नागालैंड, नागालैंड चाहिए। धीरे धीरे ये डिमांड मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय सभी जगह से उठने लगी। 1960 में असम राज्य में असम को एकमात्र भाषा का ऑफिशियल दर्जा दे दिया गया। इससे भी काफ़ी आंदोलन हुए। जो ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स हैं और जो नगा हिल्स वाले एरिया हैं, वहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज़ को ये लगा कि अब असामी और बंगाली जो हैं केवल ये दो भाषाएं हैं, तो फिर हमारा क्या होगा, हमारी भाषाओं का क्या। और एक और डर था, देखो ऑफिशियल भाषा होने से ये नहीं होता कि आप अपनी भाषा छोड़ दोगे, लेकिन आज अगर भारत में इंग्लिश यूज़ करी जाती है ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर, तो जो केवल इंग्लिश बोलेगा उसे ही सरकारी नौकरी मिलेगी। इसीलिए भारत में ऐसा अभी तक है नहीं। अगर इंग्लिश कंपलसरी हो गई कि भारत सरकार केवल इंग्लिश में ही अपना कामकाज करेगी, तो सभी लोगों को इंग्लिश सीखनी पड़ेगी। जो इंग्लिश नहीं सीखेगा उसे नौकरी नहीं मिलेगी, वो कोई ना डॉक्टर बन सकता है, ना प्रोफेसर, ना व्यापारी। तो इसी 1960 के इस असम वाले ऑफिशियल लैंग्वेज घोषित होने के निर्णय के बाद एक all party hill leaders conference बुलाई गई 1960 में, और इसके अंदर ये डिमांड करी गई कि एक अलग राज्य बना दिया जाए भारत गणराज्य के अंदर। तो इस ए पी एच एल सी ने चुनाव लड़े और 11 में से 15 सीटें इसने पाली असम लेजिस्लेटिव असेंबली में, जो ऑटोनॉमस हिल डिस्ट्रिक्ट की सीटें थी। और उसके बाद कई प्रदर्शन भी हुए और एजिटेशन हुआ। बासठ के इलेक्शन में मेजॉरिटी मिली इन असेंबली सीट्स में, और इन लोगों ने ए पी एच एल सी वालों ने कहा कि हमें एक अलग राज्य का दर्जा दे दो। 1969 में मेघालय को एक अलग राज्य बना दिया गया, असम से एक अलग राज्य बना दिया गया, लेकिन इसे कहा स्टेट विद इन अ स्टेट। तो इसके पास पूरी स्वायत्तता थी सिवाय law and order, high court, public service commission और गवर्नर के। और तीन साल बाद ये वाली फैसिलिटी भी पूरी दे दी। तो मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा को 1972 में पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया और उनके अपने अलग कोर्ट्स बन गए, अपने अलग पीसीएस बन गए। और दूसरी तरफ नागालैंड और मिजोरम में भी आंदोलन चल रहे थे, तो नागालैंड को उन्नीस में ही अलग राज्य का दर्जा दे दिया, जबकि मिजोरम को 1987 में। अब आज के हालात क्या हैं, तो उत्तर पूर्व में ज़्यादातर राज्यों में अभी शांति है और जितने भी मिलिटेंट आउटफिट्स हैं उनके साथ भारत सरकार ने या तो सीज़ फायर समझौते कर लिए हैं या फिर बातचीत चल रही है। असम, मणिपुर और नागालैंड में अभी भी कुछ ना कुछ सिचुएशन थोड़ी सी चलती रहती है। असम और कार्बी आंगलोंग के जो एरियाज़ हैं, लोअर असम और कार्बी आंगलोंग, वहाँ पे एथनिक वायलेंस काफ़ी होता है, कम्युनल टेंशन चलती रहती है। बोडो एरियाज़ के अंदर भी बोडो और अन्य लोगों के बीच में झड़प होती रहती है। मेघालय में अभी गारो क्षेत्र में, गारो आदिवासी क्षेत्र है, वहाँ पे insurgency चल रही है और मणिपुर में नॉन मणिपुरीज के खिलाफ कभी-कभी प्रदर्शन, दंगे हो जाते हैं। तो इस तरह के कुछ इश्यूज अभी भी चल रहे हैं, लेकिन जो अलग देश बनाने की जो डिमांड्स थी वो काफ़ी हद तक सॉल्व हो चुकी है। ये नॉर्थ ईस्ट का एक और मैप है, मैंने आपकी इंटरेस्ट के लिए डाल दिया। जनरल इंटरेस्ट है कि किस राज्य में कौन-कौन सी फेमस चीज़ें हैं, तो जैसे अरुणाचल में तवांग मोनेस्ट्री है, कोहिमा वॉर सेमेट्री है नागालैंड में कोहिमा के बाहर, लोकतक लेक है मणिपुर में। क्या आपको पता है लोकतक लेक में फुमडी क्या होता है और कौन सा डियर वहाँ का फेमस है, कौन सा किस प्रकार का हिरण है, उसका नाम क्या है बताओ। मिजोरम में देश की सेकंड हाईएस्ट लिटरेसी रेट है, नब्बे प्लस है, नाइन्टी फाइव प्लस है। मणिक्य डायनेस्टी थी त्रिपुरा में, उसका उज्जयंता पैलेस है। और यहाँ पे है नार्तियांग मोनोलिथ, कहाँ पर? जयंतिया हिल्स के अंदर। और माजुली आइलैंड है ब्रह्मपुत्र नदी पे, आसाम में तो खैर बहुत चीज़ें हैं, उनमें से एक है माजुली आइलैंड। सिक्किम में नाथुला पास है, कंचनजंगा है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, अगर आपको याद हो तो मिक्स वर्ल्ड हेरिटेज साइट है कंचनजंगा। मिजोरम और त्रिपुरा इन दो राज्यों के अंदर विद्रोह को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया गया है और ये दो राज्य बहुत सक्सेसफुल एग्जाम्पल है कि कैसे शांति बनाई जा सकती है। फिर उसके बाद गवर्नमेंट ने सीज फायर और सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशंस साइन कर लिए हैं लगभग सभी इंसर्जेंट ग्रुप्स के साथ। और गवर्नमेंट ने अपनी पॉलिसी हमेशा डायलॉग की रखी है कि अगर आप हिंसा का रास्ता छोड़ दें तो बातचीत के लिए भारत सरकार हमेशा तैयार है, लेकिन संविधान के दायरे के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के अंदर जितनी स्वायत्तता हो सकती है हम देंगे, सिक्स शेड्यूल जितना परमिट करता है देंगे, लेकिन अलग देश नहीं दिया जा सकता। ये भारत सरकार का हमेशा से स्टैंड रहा है। तो अगर जनरल टर्म्स में बात करी जाए तो पिछले पाँच दस सालों के अंदर नॉर्थ ईस्ट की सिक्योरिटी सिचुएशन काफ़ी सुधरी है, टूरिज्म काफ़ी बढ़ गया है, डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ शुरू हो रही हैं, ट्रेन कनेक्शंस कोशिश करी जा रही है जितने भी कैपिटल्स हैं सबको ट्रेन से कनेक्ट किया जाए। तो इम्फाल, कोहिमा, ईटानगर सभी जगह ट्रेन का जो ट्रेन कनेक्टिविटी है वो बनाई जा रही है, हर राज्य को जोड़ा जा रहा है ट्रेन से। तो इस तरह के काफ़ी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स नॉर्थ ईस्ट में चल रहे हैं। एक बार हम ये देख लेते हैं कि सारे राज्यों में कौन कौन से मेजर इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं जिन्हें यूएपीए के तहत, यूएपीए याद है आपको, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट 1967, उसके तहत या तो अनलॉफुल एसोसिएशन या फिर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा दिया गया है। तो सबसे पहले असम में है ULFA, United Liberation Front of Assam, फिर है National Democratic Front of Bodoland NDFB, Kamtapur Liberation Organisation, फिर मणिपुर के अंदर है पीएलए। देखो मणिपुर के अंदर बहुत सारे ग्रुप हैं, प्रॉब्लम यही है मणिपुर के अंदर कि इतने ग्रुप हैं कि सरकार किस किस से बात करे, दो तीन से बात होती है तो बाकी सब मानते नहीं है, अगर सरकार एक से बात करती है तो बाकी सारे ग्रुप हिंसा नहीं छोड़ते हैं। तो ये नाम कुछ कुछ याद रख लो, PLA, UNLF, United National Liberation Front, People's Revolutionary Party of Kangleipak, Kangleipak Communist Party, और बाकी वाले इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, सिर्फ ऊपर वाले ये चार याद रख लो, वो भी आपके लिए बहुत होगा। मेघालय के अंदर एच एन एल सी नाम का एसोसिएशन है, Hynniewtrep National Liberation Council, Garo National Liberation Army. तो इस वक्त अभी सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जी एन एल ए के साथ चल रही है। फिर त्रिपुरा के अंदर है ऑल त्रिपुरा टाइगर फोर्स और National Liberation Front of Tripura N L F T. फिर आ जाओ नागालैंड पे, तो नागालैंड के ये दो ऑर्गेनाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लो, National Socialist Council of Nagaland Khaplang N S C N K. तो एन एस सी एन के के साथ भारत की सरकार बातचीत नहीं कर रही है, इसे अभी आतंकवादी संगठन घोषित कर रखा है। और दूसरी ओर जो दूसरा गुट है N S C N I M, Isak Muivah, ये अभी भारत सरकार के साथ बातचीत कर रहा है। इसके साथ 2015 का फ्रेमवर्क एग्रीमेंट भी साइन हुआ था। तो N S C N I M.
सबसे बड़ा गुट है जो भारत सरकार के साथ इस वक्त सीज फायर पे है और बातचीत में लगा हुआ है। ये इजाक, मुइवा, खापलांग, ये सब नेताओं के नाम है, इनके पीछे पार्टी के अंदर गुट बन गए थे। फिर N S C N K N भी है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, और एक N S C N reformation है, ये 2015 में बना था। तो ये है N S C N Nagaland का। अब हम एक एक करके राज्य के हिसाब से सिक्योरिटी सिचुएशन देखते हैं। सबसे पहले अरुणाचल के आंकड़े देखें तो आप देखिए टेबल में ये बताया गया कि कितनी हिंसक घटनाएं हुई है, कितने आतंकवादियों को अरेस्ट किया गया, कितने मारे गए, कितनों ने सरेंडर किया, कितने सिक्योरिटी फोर्सेस मारे गए। सिक्योरिटी फोर्सेस यानी आर्मी और पैरामिलिट्री और पुलिस। फिर है सिविलियंस, तो इससे मेन पता चलता है जितने सिविलियंस मारे जाते हैं उतनी सिचुएशन खराब है, और जितने कम सिविलियंस की डेथ होती है उतनी सिचुएशन अच्छी है। और ये है किडनैपिंग्स। तो आप देखोगे कि लगातार ये संख्या कम होती जा रही है और ये हर राज्य के अंदर है, ठीक है। और सिक्योरिटी फोर्सेस किल्ड कई सालों में तो ज़ीरो है, तो इसका मतलब सिचुएशन डेफिनेटली सुधरी है। असम के अंदर भी जो काफ़ी समस्या थी पहले, आप देखिए सिविलियंस लगभग 300 के आसपास मारे जा रहे थे 2007 में, अब वो संख्या कम होकर सिंगल डिजिट्स के अंदर आ चुकी है। फिर है मणिपुर, तो मणिपुर के अंदर भी देखो लगातार हिंसक घटनाओं की संख्या कम हुई है, सिविलियंस की डेथ भी कम हुई है। तो ये ओवरऑल ट्रेंड हमें ये बताता है कि पिछले 10 सालों में नॉर्थ ईस्ट में सिक्योरिटी सिचुएशन में काफ़ी सुधार हुआ है। आप चाहो तो पॉज करके डिटेल में आंकड़े देख सकते हो। अगर आप इन स्टेट से हैं तो आपके लिए आंकड़े इंपॉर्टेंट हैं, अगर नहीं है तो बस एक जनरल ट्रेंड मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सिचुएशन काफ़ी सुधरी है। और मिजोरम में तो 86 में समझौता हो गया था, पीस अकॉर्ड हो गया था, उसके बाद से लगभग शांति है। थोड़ी बहुत दिक्कत है जो आपको यहाँ पे आंकड़ों में दिख जाएगी। कई साल तो बिल्कुल ही बहुत अच्छे रहे हैं जिनमें कोई डेथ नहीं हुई। और ये है नागालैंड की स्थिति। ये है त्रिपुरा। त्रिपुरा में भी शांति समझौता हो चुका है, तो स्थिति अभी काफ़ी कंट्रोल में है। अब हम एक एक करके स्टेट की बात करते हैं। सबसे पहला है नागालैंड। तो ये है नागालैंड। नागालैंड में उत्तर की ओर है अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पे पश्चिम की ओर है असम, पूर्व की ओर है म्यांमार और दक्षिण में है मणिपुर। सबसे बड़ा शहर कोहिमा और दीमापुर है। दीमापुर तक ट्रेन पहुंच चुकी है, दीमापुर तक ट्रेन जाती है, रेलवे हेड है, तो ट्रेन कनेक्टिविटी नागालैंड से है, लेकिन नागालैंड के कैपिटल्स तक अभी तक नहीं है क्योंकि बीच में पहाड़ी इलाका आ जाता है। ऑलराइट, तो सबसे पहले insurgency की जब शुरुआत हुई थी तो उसके नेता थे फीजो। फीजो एक नागा नेशनलिस्ट लीडर थे, ये फीजो की फोटो है। और नगाज जो हैं ये नगा हिल्स में रहते हैं, जो पूर्वी हिमालय का एरिया है, बर्मा बॉर्डर के पास में। और नगा में कई अलग अलग ट्राइब्स होती हैं, एक एक ट्राइब नहीं है, कोई भी एक आदिवासी, एक ट्राइब नहीं है आदिवासी की, कई सारे अलग अलग ट्राइब्स आपको देखने को मिलेंगे। और ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे हमला करना शुरू किया 1826 में और 1892 तक पूरी तरह से नगा हिल्स पे ब्रिटिशर्स का कंट्रोल था। ब्रिटिश समय में नगास को सोशल और पॉलिटिकल डेवलपमेंट से एक तरह से अलग थलग रखा गया पूरे देश के अन्य हिस्सों से। और यहाँ पे जो रूल था वो थोड़ा सॉफ्ट आयरन था। सॉफ्ट आयरन यानी अप्रोच अलग था, बाहरी लोगों को बिल्कुल बाहर रखा गया ट्राइबल कल्चर को प्रोटेक्ट करने के नाम पर, लेकिन क्रिश्चियन मिशनरीज को अलाउ कर दिया। क्रिश्चियन मिशनरीज ने काफ़ी बड़े स्तर पर कन्वर्जन किए, धर्म परिवर्तन का काम किया और 88% आज नागालैंड की 88% आबादी क्रिश्चियन है।
क्रिश्चियन मिशनरीज के कंटिन्यूअस प्रेजेंस के कारण एक चीज़ ज़रूरी है, नगा सोसाइटी आज काफ़ी एजुकेटेड है, पढ़ी लिखी है, मॉडर्न है और वहाँ पे सामाजिक कुरीतियाँ थोड़ी कम है। अप्रैल 1945 में Naga hill district tribal council की स्थापना होती है और फरवरी 1946 में जब आज़ादी मिलने ही वाली थी, ऐसा लग रहा था कि कुछ समय में आज़ादी भारत को मिल जाएगी, तो इसी हिल डिस्ट्रिक्ट ट्राइबल काउंसिल को रीऑर्गेनाइज किया गया नगा नेशनल काउंसिल के नाम से। और जो शुरुआती 30 साल थे उसमें एनएनसी सबसे बड़ा संगठन था जिसने नगा अलग देश के लिए, नगालिम के लिए संघर्ष किया। एनएनसी का ऑब्जेक्टिव था कि जो भारत सरकार है उसके साथ बातचीत करी जाए ताकि जो ब्रिटिश सरकार जाएगी सन सैंतालीस में आज़ादी मिलने के बाद भारत और नागालैंड के बीच में क्या रिलेशन रहेगा उसके बारे में डिटेल डिस्कशन किया जाए। एनएनसी नहीं चाहता था कि असम को बंगाल में रखा जाए और नगा हिल डिस्ट्रिक्ट उस असम का हिस्सा हो। तो पहली बात, नगा नेशनल काउंसिल चाहती थी कि असम को एक अलग राज्य का, पूर्ण राज्य का दर्जा मिले, और दूसरा उसके अंदर भी नगा हिल्स जो है, यानी आज का जो नगालैंड है उसे उस समय नगा हिल्स कहते थे, नगा हिल डिस्ट्रिक्ट जो है उसे अपनी पूरी स्वायत्तता मिले, लोकल ऑटोनॉमी मिले और सेपरेट इलेक्टोरेट का प्रावधान हो नगा ट्राइब्स के लिए। तो जैसे आपको याद है सेपरेट इलेक्टोरेट होते थे 1909 मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स में, वैसे वो जो धर्म के आधार पर दिए गए थे सेपरेट इलेक्टोरेट, वैसे यहाँ पे ट्राइब्स के आधार पर नगा ट्राइबल होने के नाते मांगे गए थे एनएनसी ने। तो सबसे पहले गवर्नर ऑफ असम के साथ बातचीत होती है एनएनसी की, और एनएनसी और असम गवर्नर एक 9 पॉइंट एग्रीमेंट बनाते हैं। 26 जून 1947 को ये साइन किया गया। इसमें ये बात कही गई कि नगाओं को अपना खुद का जुडिशियल, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव पावर, उसके साथ साथ स्वायत्तता बिल्कुल मिलेगी ज़मीन के मामलों में, तो काफ़ी हद तक स्वायत्तता दी जाएगी और 10 साल की गारंटी है कि ये प्रोविजन रहेंगे। उसके बाद नगा खुद चूज़ कर सकते हैं कि क्या ये एग्रीमेंट आगे जारी रखना है या फिर नया एग्रीमेंट करना है, यानी अगले 10 साल के लिए ये एग्रीमेंट रहेगा। तो जो नगा लीडर्स थे उन्हें ये भी कहा गया कि जितने भी नगा टेरिटरीज हैं, चाहे वो मणिपुर में आ रहे हों या फिर नेफा में आ रहे हों, उन्हें भी जोड़कर एक कंबाइंड नगा हिल्स डिस्ट्रिक्ट बना दिया जाएगा। लेकिन जो भारत की संविधान निर्मात्री सभा थी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, उसने इसे रेटिफाई करने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कहा कि हम एक तरह से अलग देश की डिमांड ये जो आप कर रहे हो ये नहीं मान सकते, इतनी स्वायत्तता हम आपको नहीं दे सकते हैं। क्योंकि नगा लीडर्स के अनुसार भारत क्या था, एक गार्डियन पावर था। जैसा यूएस में होता है ना कि स्टेट्स जो हैं वो काफ़ी पावरफुल हैं, वहाँ पे क्या सिस्टम है, पूरा फेडरल सिस्टम है कि स्टेट्स काफ़ी पावरफुल हैं और केंद्र सरकार केवल मेनली इंटरनेशनल रिलेशंस हो गया या फिर जो फेडरल लॉज है उनका काम देखती है। स्टेट के अपने खुद के कानून होते हैं, काफ़ी हद तक स्वायत्त हैं यूनाइटेड स्टेट्स में जो राज्य हैं। तो यहाँ पे नगा भी कुछ उसी तरह का सिस्टम सोच रहे थे कि फेडरल सिस्टम हो जिसमें भारत सरकार केवल विदेशी मामले या फिर डिफेंस ये सब देख ले और बाकी जितना भी ऑटोनॉमी है वो हमारे पास रहे। लेकिन भारत की संविधान सभा क्या चाहती थी, फेडरल प्लस यूनिटरी का मिक्स। और आप जानते ही हैं, पॉलिटी में आपने पढ़ा है, मैं कई बार ये चीज़ बोल चुका हूँ, भारत का जो संविधान है वो क्वाजी फेडरल है। कहने को फेडरल है उसमें फंक्शंस, लेकिन ज़्यादातर उसका झुकाव किस तरफ है, यूनिटरी की तरफ झुकाव है। तो इसीलिए संविधान सभा नहीं चाहती थी इतना ज़्यादा ऑटोनॉमी दी जाए किसी एक एरिया को, और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इस समझौते को रेटिफाई नहीं किया। उन्होंने मना कर दिया कि हम इस पर अपनी मोहर नहीं लगाएंगे, चाहे आसाम के गवर्नर ने समझौता कर लिया है लेकिन हम इसे नहीं मानेंगे। तो यहाँ से सारी प्रॉब्लम की शुरुआत होती है। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने क्या कहा कि आपको केवल एक डिस्ट्रिक्ट की ऑटोनॉमी दी जा सकती है, वो भी संविधान के दायरे के अंदर, उसके बाहर हम नहीं जा सकते। ठीक है, ये नहीं कह सकते कि सारी टेरिटरीज यूनाइट कर दी जाएंगी, दस साल बाद फिर से ऑप्शन दिया जाएगा, ये हमारे लिए मंजूर नहीं है। ये कहा केंद्र सरकार या संविधान सभा जो है उसने। तो आज़ादी के बाद भारत सरकार ने सबसे पहला काम जो शुरू किया वो नगा ट्राइब्स को भारत के मेन स्ट्रीम के साथ जोड़ने का, और उसमें भी सबसे पहला था कि आसाम के साथ जोड़ा जाए, कनेक्टिविटी बढ़ाई जाए, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट बनाया जाए। लेकिन जो हार्ड लाइनर्स थे जैसे ए जेड फीजो, एन एन सी, ये इस इंटीग्रेशन के खिलाफ थे। उनका मानना था कि आसाम के लोगों का यहाँ आना जाना नहीं होना चाहिए या फिर बाहर के कोई भी लोगों यहाँ नहीं आना चाहिए, और इन्होंने एन एन सी के बैनर तले विद्रोह छेड़ दिया एक अलग देश के लिए, सॉवरेन स्टेट, यानी हमें एक आज़ाद मुल्क चाहिए। और इसे कुछ ब्रिटिश ऑफिशियल्स और मिशनरीज ने भी बढ़ावा दिया। उन्नीस सौ पचपन में ये जो आंदोलन था ये हिंसक हो गया और एक आर्म्ड रेबेलियन की शुरुआत हुई। यानी अभी तक तो क्या था, देखो प्रोटेस्ट हो रहे थे, बातचीत चल रही थी, लेकिन उन्नीस सौ पचपन में हिंसक हो गया आंदोलन, बंदूकें सप्लाई होने लगी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को वहाँ पे भेजनी पड़ी आर्मी। तो ये आर्मी भेजने के बाद से उन्नीस सौ छप्पन से नागालैंड में आर्मी है, और तब गवर्नमेंट ने उस समय एक बार तो इस जो विद्रोह है इस विद्रोह को एक बार दबा दिया, लेकिन तब से कंटिन्यूसली प्रॉब्लम चली आ रही है। तो सरकार को ये समझ में आया कि जहां एक तरफ रिकन्सिलिएशन की ज़रूरत है, बातचीत की ज़रूरत है, और दूसरी तरफ नगा लोगों को अपनी ओर जीतने का भी एक बहुत बड़ा टास्क है। तो उसके लिए हम पूरी तरह से आर्मी का हैंड, आर्मी को इस्तेमाल नहीं कर सकते, यानी आप स्ट्रॉन्ग हैंड नहीं रख सकते कि पूरी तरह से किसी को आप दबा दो केवल भय के दम पर या फिर फोर्स के दम पर। आपको फ्रेंडली अप्रोच रखना होगा। ये भारत सरकार ने ये भारत सरकार को समझ में आया है और इसीलिए भारत सरकार ने नगा ट्राइब्स को काफ़ी स्वायत्तता दे रखी है, नागालैंड की कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए काफ़ी ऑटोनॉमी दी गई है। और एक बात और बता दूं आपको, आफ्सपा की भी, आफ्सपा भी इसी समय लागू किया गया था, armed forces special powers act भी लागू किया गया था लगभग उन्नीस सौ छप्पन उन्नीस सौ सत्तावन के आसपास, और वो मेनली इसीलिए किया गया था क्योंकि यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स थी उसको रेगुलेट करने के लिए एक स्पेशल एक्ट की ज़रूरत थी, और इसीलिए ये एक्ट उन्नीस सौ सत्तावन में बनाया गया और उन्नीस सौ अट्ठावन में पास किया गया था। सबसे पहले नागालैंड में ही पास किया गया था, ठीक है, डिस्टर्ब्ड एरिया बनाकर इसे पास किया गया। तो नागालैंड वो पहला राज्य है जहां आफ्सपा की शुरुआत होती है। आफ्सपा लागू किया गया था उन्नीस सौ अट्ठावन में नागालैंड के एरिया के अंदर, और उसके बाद धीरे धीरे ये अन्य उत्तर पूर्व के राज्यों में भी लागू कर दिया गया।
तो देखो, जब फीजो से तो बात बनी नहीं सरकार की, तो सरकार ने क्या करा कि एनएनसी के अंदर ही कुछ ऐसे लोगों से बात करनी शुरू करी जो थोड़े से मॉडरेट थे, जिन्हें पूरी आज़ादी नहीं चाहिए थी लेकिन ऑटोनॉमी चाहिए थी। तो इसीलिए नगा लीडर्स में एक थे डॉक्टर इमकोंगलिबा आओ, इनसे सरकार ने बात करनी शुरू करी ताकि कुछ बातचीत आगे बढ़ सके। तो आर्म्ड रेबेलियन तो कंट्रोल कर लिया गया उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन तक, और जो दूसरा मॉडरेट फैक्शन था इनसे सरकार ने बात करी और नागालैंड राज्य के बनने की पैरवी करी गई इनके द्वारा, और नागालैंड राज्य सरकार ने बना दिया। तो 1963 में नागालैंड देश का सोलहवां राज्य पूर्ण राज्य बनकर निकला। तो असम से अभी अलग कर दिया गया और इसे फुल फुल स्टेट का दर्जा दे दिया गया। तो इससे एक चीज़ समझ में आई, ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल था पूरे देश के लिए कि भारत सरकार सुनती है। अगर आप प्रोटेस्ट करोगे, अगर आप अहिंसात्मक तरीके से कोई काम करते हैं, सरकार से कोई मांग करते हैं, और अगर वो संविधान के दायरे के अंदर है तो सरकार बिल्कुल उस मांग को मानेगी। तो ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल था। लेकिन राज्य बनने के बाद भी वहाँ पे insurgency कम नहीं हुई, क्योंकि जो दूसरे गुट थे जो अलग देश चाहते थे, नागालैंड को एक देश के रूप में देखना चाहते थे, उन्होंने अपना गुरिल्ला वॉरफेयर जारी रखा। गुरिल्ला वॉरफेयर यानी कि छापामार युद्ध, और ये 1964 में शुरू हुआ था और आज दिन तक ये चल रहा है। और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है कि इतने सारे गुट बन चुके हैं नागालैंड के अंदर, सबके ऑब्जेक्टिव्स अलग हैं, सबकी स्ट्रैटेजी अलग है, किसी के पास हथियार हैं, किसी के पास हथियार नहीं है। तो ये 50-60 साल हो चुके हैं इस बात को। अब सरकार शांति बनाए रखी हुई है, काफ़ी हद तक स्थिति कंट्रोल में है, लेकिन समय समय पर कुछ ना कुछ हिंसक घटनाएं होती रहती है। अब हम आगे देखते हैं कि आज मेजर टेररिस्ट ग्रुप्स कौन से हैं जो नागालैंड में ऑपरेट कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है nationalist social national socialist council of Nagaland, NSCN. NSCN जो है ये चाहता है नगालिम बने। नगालिम क्या है? नगालिम के अंदर एक तो आज का जो नागालैंड है वो वाला एरिया आ गया, प्लस इसके अंदर अरुणाचल प्रदेश प्लस असम प्लस मणिपुर के वो एरिया हैं जहां पे नगा आदिवासी रहते हैं, यानी जहां पे भी नगा पॉपुलेशंस रहती हैं इन तीन राज्यों के अंदर, मेनली वो नागालैंड का बॉर्डर वाला ही एरिया है, उसे भी नागालिम में शामिल किया जाए, ये इनकी डिमांड है। और साथ साथ में बर्मा के कुछ एरियाज भी हैं, ठीक है, म्यांमार या बर्मा के भी जो एरियाज हैं वो भी उसमें शामिल किए जाएं। एनएससीएन की स्थापना तीन बड़े लीडर्स ने करी थी, जो तीन मेन लीडर्स थे उसके वो थे इजाक चिशु सू, थुइंगलांग मुइवा और एस एस खापलांग। नाम इंपॉर्टेंट है इसीलिए मैंने रेड में हाईलाइट किए हुए हैं। ये थोड़े से हार्ड लाइनर फैक्शन थे। देखो क्या होता है, जैसे जैसे समय होता जाता है ना, कोई भी संगठन है जिसमें जो हार्ड लाइनर था वो थोड़े थोड़े नरम पड़ते जाते हैं। ये ये दुनिया में सब जगह होता है। आज आप जिन नेताओं को जानते हैं जैसे रामविलास पासवान, रामदास अठावले, ये जो भारत के बड़े नेता माने जाते हैं पिछड़े वर्ग के, ये एक समय में सत्तर अस्सी के दशक में तेज तर्रार हार्ड लाइनर लीडर थे। आप सोच भी नहीं सकते ये नेता कल को भाजपा के साथ चले जाएंगे, मतलब ये राइट विंग के साथ जुड़ सकते हैं, ऐसा किसी ने सोचा भी नहीं था। लेकिन आज तीस साल बाद ये हार्ड लाइनर नेता की तरह इनकी छवि नहीं है।
तो यही होता है, कोई ना कोई नया हार्ड लाइन बन जाता है, यानी कोई ना कोई आपसे ज़्यादा एक्सट्रीम निकल आएगा। वही हुआ नगा नेशनल काउंसिल जो 30 साल तक इस लीड, इस पूरे मुहिम को आगे बढ़ाई हुई थी, उसने फाइनली सरकार के साथ शिलोंग समझौता कर लिया। शिलोंग समझौते के साथ ही हिंसा छोड़ दी गई, लेकिन कुछ लोग इसके खिलाफ थे। तो ये जो नेता थे इन्होंने national socialist council of Nagaland बना ली, एनएससीएन। लेकिन इनमें भी आपस में कुछ मतभेद हो गए और इन्होंने एनएससीएन को कुछ ही समय में अलग-अलग हिस्सों में विभाजित कर दिया, अलग-अलग फैक्शंस बन गए। फैक्शंस का क्या मतलब होता है? गुट। अलग-अलग गुट बन गए। तो सबसे इंपॉर्टेंट गुट है वो है एनएससीएन के, जिसके लीडर हैं एस एस खापलांग। खापलांग काफ़ी हार्ड लाइनर लीडर हैं और ये इन्होंने अपना ज़्यादातर समय म्यांमार में बिताया है। इस गुटबाजी और फैक्शनलिज्म का एक नुकसान ये है कि आपस में ये गुट जब लड़ते हैं तो बहुत सारे सिविलियंस मारे जाते हैं, इनमें बहुत हिंसा होती है। और अभी जो मैक्सिमम हिंसा हो रही है वो आर्मी और टेररिस्ट के बीच में नहीं है, वो इन गुटों के बीच में आपस में लड़ने से हो रही है। दोनों एनएससीएन का लक्ष्य तो एक ही है, नागालिम बनाना, ग्रेटर नागालैंड बनाना, और पूरे नागालैंड को एक नगा ट्राइब्स को पूरे एक छत्र छाया में एक ऑर्गेनाइजेशन के नीचे लाना, एक सरकार के नीचे लाना, ये दोनों का टारगेट था। लेकिन जो N S C N I M है, इजाक, इसाक मुइवा, ये दो लीडर्स हैं, इजाक और मुइवा, इन लीडर्स के अंडर में जो N S C N I M है उसने भारत सरकार के साथ 2001 में सीज फायर एग्रीमेंट साइन कर दिया। लेकिन insurgency अब भी जारी है क्योंकि फ्रीक्वेंट सीज फायर वायलेशन होते रहते हैं, जब तब थोड़े बहुत हिंसक झड़प होती रहती है। एक बहुत बड़ा कारण है कि केवल I am ऐसा गुट नहीं है, एनएससीएन के खुद के आज की तारीख में 5 अलग-अलग फैक्शंस हैं और उसके अलावा कई अन्य, अ, इस तरह के टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस वहाँ पे मौजूद हैं। इन्हें अंडरग्राउंड ग्रुप्स कहते हैं। ये अंडरग्राउंड ग्रुप्स नागालैंड, मणिपुर, इन सभी जगहों पर एक, एक तरह से एक्सटॉर्शन रैकेट चलाते हैं या फिर, अ, ज़बरदस्ती लोगों से टैक्स लिया जाता है, जो ट्रक सेंटर होते हैं उनसे टैक्स वसूला जाता है और एक पैरेलल गवर्नमेंट चल रही है। इनफैक्ट कोहिमा से कुछ दूर जो एनएससीएन है वो अपनी खुद की एक पैरेलल गवर्नमेंट का हेडक्वार्टर बना के बैठा है। तो ये वाली स्थिति जो है इससे लोग काफ़ी परेशान हैं। वहाँ पे हथियारों की तस्करी है, इनसे भी पैसा कमाया जाता है इन गुटों द्वारा, आर्म्स स्मगलिंग है और ड्रग्स की स्मगलिंग है। फिर जितने भी ट्राइबल ग्रुप्स हैं, फैक्शंस हैं कई सारे अलग, उनमें आपस में जब क्लैश होता है तो सिविलियंस मारे जाते हैं, इनके बीच में टेंशन्स भी जारी रहती है। तो जब तक कोई ना कोई प्रॉब्लम, छोटी मोटी प्रॉब्लम भी बहुत बड़ा रूप ले लेती है। तो ये इस वक्त करंट डेवलपमेंट्स हैं जो चल रहा है। अब नगा पीस अकॉर्ड की बात करते हैं 2015 की। 2015 अगस्त में N S C N I M ने भारत सरकार के साथ एक Naga peace accord framework agreement जिसका नाम है वो साइन किया। अब इसकी डिटेल्स अभी तक क्लियर नहीं है, भारत सरकार ने इसकी डिटेल्स पब्लिक नहीं करी है, होम मिनिस्ट्री ने, कि आखिर इस फ्रेमवर्क एग्रीमेंट में बात क्या हुई है। बस ये कहा गया है कि नगा समझौता हो चुका है, शांति समझौता हो चुका है और N S C N I M अब भारत सरकार के साथ लड़ नहीं रहा। लेकिन डिटेल्स क्या है ये नहीं पता। प्रॉब्लम ये है कि N S C N I M एक तरफ अपना जो ग्रेटर नागालिम का सपना है कि ग्रेटर नागालिम एक अलग देश बनेगा वो छोड़ चुकी है, तो दूसरी ओर भारत सरकार को भी ये प्रॉब्लम आ रही है कि अन्य राज्यों का जो एरिया है जो नागालिम में शामिल करना है वो कैसे दिया जाएगा, क्योंकि असम, अरुणाचल और मणिपुर के जो चीफ मिनिस्टर हैं, वहाँ के पॉलिटिशियंस हैं, वहाँ के लोग हैं, वो साफ मना कर चुके हैं कि हम तो अपना एरिया नागालिम में नहीं जाने देंगे, क्यों जाने देंगे।
और इसीलिए इस फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की अभी तक आगे डिटेल्स नहीं आई हैं और इस पर अभी वर्क चल रहा है। जब एटलीस्ट मैं जब ये वीडियो बना रहा हूँ तब इस पर अभी तक काम चल रहा है। लेकिन ये बात ज़रूर है कि बहुत बड़ा डेवलपमेंट है कि N S C N I M ने अपनी अलग देश की मांग छोड़कर कम से कम संविधान के प्रावधानों के अनुसार स्वायत्तता लेने की बात मान ली है। तो ये एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट है कि कम से कम इंडिपेंडेंस, आज़ादी की बातें छोड़कर एक नागालिम राज्य की बात पर तो आ गए हैं कि हाँ ग्रेटर ऑटोनॉमी दी जाए नागा एरियाज को, इस बात पर तो आ गए हैं। प्रॉब्लम अभी सारी यही आ रही है कि दूसरे राज्यों के एरियाज का क्या होगा। तो जैसे ही अगर ये न्यूज़ में आता है तो इसे आप थोड़ा अपडेट कर दीजिएगा, और अगर आएगा तो StudyIQ पे भी डेफिनेटली इसकी अपडेट आपको मिल जाएगी जैसे ही जिस, जिस भी दिन अगर इसकी डिटेल्स पब्लिकली बाहर आती हैं। दूसरा राज्य है मणिपुर। तो ये है मणिपुर का मैप। मणिपुर में एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये वाला तो है प्लेन्स एरिया, यानी ये है मैदानी इलाका, और इसके अलावा चारों तरफ जो ये आपको एरिया दिख रहा है ये सारा पहाड़ी एरिया है, हिली एरिया है, हिली टेरेन है मणिपुर का। तो इस प्लेन्स वाले एरिया में जो मेनली पॉपुलेशन रहती है वो तो है मेतेई, और जो ये पहाड़ी इलाके हैं इनमें रहते हैं या तो उत्तर में नगा, इसीलिए देखो नगालैंड वाले कह रहे हैं कि ये भी नगालिम में शामिल किया जाए, या फिर कुकी। तो ये दोनों है और मिक्स पॉपुलेशन है, ऐसा नहीं है कि केवल नगा रहते हैं या फिर केवल कुकी रहते हैं, काफ़ी मिक्स पॉपुलेशन है। तो लगभग सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन हिंदू है, मेतेई है। मेतेई वहाँ के पुराने निवासी अपने आप को कहते हैं, और मेतेई हिंदू में वैष्णविज्म को फॉलो करते हैं। याद करो आर्ट एंड कल्चर में कितना वैष्णविज्म वहाँ पे इन्फ्लुएंस करता था, डांस को, आर्ट को, पेंटिंग्स को। और मेतेई के अलावा जो कुकी और नगा हैं वो ट्राइबल, मेनली थोड़ा सा ट्राइबल सोसाइटी टाइप है। मेतेई को आप ट्राइबल नहीं कह सकते हैं, मेतेई इज़ नॉट इन, अगर आप एक डेफिनेशन ले लो ट्राइबल की तो वो आपको दिखने में, कल्चर से आपको ट्राइबल नज़र नहीं आएगा। हाँ कल्चर अलग है लेकिन ट्राइबल कल्चर नहीं है, थोड़ा सा मेन स्ट्रीम है, क्योंकि एक तो हिंदू रिलीजन ज़्यादा है और दूसरा वैष्णविज्म का काफ़ी इन्फ्लुएंस है। और मेतेई के अंदर भी कुछ लोग मुस्लिम हैं, यानी एथनिकली वो अपने आप को कहते हैं कि हम मेतेई हैं, लेकिन वो धर्म उनका कहलाएगा मुस्लिम या जो क्रिश्चियंस। तो ये तीनों धर्म के लोग मेतेई हैं। मेतेई ज़्यादातर प्लेन्स में रहते हैं, नगा और कुकी पहाड़ों में, हिल डिस्ट्रिक्ट्स में। मणिपुर को अलग राज्य का दर्जा दिया गया था 1972 में, लेकिन यहाँ पे insurgency चौंसठ में ही शुरू हो गई थी। 1964 में insurgency शुरू हुई और ये बहुत वायलेंट नहीं हुई थी 1978 तक। 78 में क्या होता है, अचानक से यहाँ पे हिंसा भड़क उठती है और सेपरेटिस्ट ने डिमांड करा कि अब हमें भारत से अलग होना है, यूनियन ऑफ इंडिया से अलग होना है। कारण क्या कि यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हुआ है, यहाँ के लोकल रिसोर्सेज को अन्यत्र लगाया जा रहा है और हम भारत से सेटिस्फाइड नहीं है। तो इसीलिए सरकार ने यहाँ पे आर्मी भेजी, आफ्सपा लगाया गया। आर्मी ने एक बार तो रिबेलियन को कब्जे में, रिबेलियन को दबा दिया, कंट्रोल कर लिया, लेकिन पिछले 40 सालों से लगातार इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस पे यहाँ पे ह्यूमन राइट्स वायलेशंस, मानवाधिकार उल्लंघन के आरोप लगते रहे हैं। इनफैक्ट इरोम शर्मिला चानू, जो शायद भारत की सबसे फेमस प्रोटेस्टर्स में से एक हैं, इरोम शर्मिला ने कई सालों तक भारतीय फौज के खिलाफ, भारतीय फौज और आफ्सपा के खिलाफ प्रोटेस्ट किया था, खाना नहीं खाकर। उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया था इरोम शर्मिला ने। तो आपने आई थिंक इनका नाम देखा होगा कहीं ना कहीं न्यूज़ में, इन्हें ज़रूर देखा होगा, इरोम शर्मिला। अगर नहीं देखा तो बस एक बार गूगल कर लो फोटो, आप समझ जाओगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो ये प्रोटेस्ट काफ़ी होते रहते हैं, आर्मी के अब्यूजेस, आर्मी पे कई आरोप लगे हैं मानवाधिकार उल्लंघन के, तो इसके कारण भी जनता में एक नाराज़गी रहती है। ये भी एक बहुत बड़ा कारण है वहाँ पे नाराज़गी का। अब मणिपुर में अभी प्रॉब्लम ये है कि इतने सारे ट्राइब्स हैं, जैसे देखो देखो मेतई अलग है, नगा अलग है, कुकी अलग है, उनमें भी अलग अलग ट्राइब्स हैं, तो सबके अपने अपने गुट बने हुए हैं। तो चौंतीस के आसपास ग्रुप हैं और इसमें कुछ नॉन वायलेंट भी हैं लेकिन ज़्यादातर वायलेंट हैं। तो 99 में कुछ ग्रुप्स एक साथ मिलकर उन्होंने बना लिया था Manipur people's liberation front MPLF। दूसरी ओर United National Liberation Front UNLF, People's Revolutionary Party of Kangleipak PREPAK और पीपल्स लिबरेशन आर्मी PLA। ये सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं और हिंसक रूप अपनाया हुआ है इन्होंने। तो इनके ढाई हज़ार, किसी के डेढ़ हज़ार, किसी के तीन हज़ार आर्म्ड मिलिटेंट्स हैं, यानी इनके पास हथियार हैं। नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक जो स्टेट है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से वो मणिपुर ही है, जहाँ तक मिलिटेंसी की बात है। और उसका बहुत बड़ा कारण ये है कि ये इतने सारे ग्रुप्स हैं, ये आपस में भी बहुत लड़ते हैं। तो जब भी ये आपस में लड़ते हैं तो उसके कारण हिंसा होती है, आर्मी के साथ तो लड़ते ही हैं, और इनमें आपस में तालमेल नहीं है। कोई चाहता है कि मणिपुर को अलग देश बनाया जाए, कोई चाहता है कि मणिपुर भारत के अंदर ही ज़्यादा स्वायत्तता पा जाए। कुकी चाहते हैं कि हमें अपना अलग राज्य बना के दे दो, मणिपुर के अंदर ही कुकीज़ कहते हैं कि हमें अलग राज्य दे दो, उन्हें अलग राज्य चाहिए। तो कुकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, यूनाइटेड पीपल्स फोरम है, ये इनके अपने कुकीज़ के मिलिट्री और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशंस हैं। तो ये भारत सरकार की नज़र में सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन माने जाते हैं। तो सिचुएशन कॉम्प्लिकेट इसलिए हो रखी है क्योंकि सबका एक लक्ष्य नहीं है, सबका कॉज अलग है। नगा जो है वो चाहते हैं कि मणिपुर का जो उत्तरी हिस्सा है वो नगालिम में शामिल कर लिया जाए, ग्रेटर नगालिम में, और ये मेतई इंसर्जेंट्स को बिल्कुल पसंद नहीं है। उनके अनुसार तो जब मणिपुर इंडिपेंडेंट बनेगा तो फिर ये पूरा इंडिपेंडेंट होगा, नगा को कैसे दे दें हम। तो नगा मेतई ये आपस में बहुत प्रॉब्लम है, और नगाज और कुकीज़ के बीच में भी कई बार हिंसा हो चुकी है, मेतई और मुस्लिम्स के बीच में भी कई बार हिंसा हो चुकी है। और जो मणिपुर के बाहर के हैं, जैसे त्रिपुरा साइड के जो बंगाली हैं या असम के लोग हैं जो मणिपुर में काम कर रहे हैं, कई बार उनके साथ भी हिंसक झड़पें हो जाती है। ये तो खैर भारत में बहुत कॉमन है, आप देखोगे कई जगह, जैसे महाराष्ट्र के अंदर बीच में कुछ साल पहले ऐसा हुआ था कि बिहारी लोगों के साथ हिंसा हुई थी, उन्हें वहाँ से धमकियाँ दी गई कि आप यहाँ से छोड़ के चले जाओ। एमएनएस ने काफ़ी हिंसा करवाई थी। तो इस तरह की चीज़ें होती रहती है। 2012 में दक्षिण भारत में बैंगलोर में ये एक अफवाह फैल गई थी कि जितने भी नॉर्थ ईस्ट के लोग हैं उनके खिलाफ हिंसा होगी, तो वहाँ से भी माइग्रेशन हुआ था फोर्स। तो ये जगह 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 समय समय पर भारत में होता रहता है। एथनिक जो वायलेंस है ये भारत की एक बहुत बड़ी समस्या है। चलो फिर से टॉपिक पे आते हैं। इंसर्जेंट ग्रुप्स जो हैं वो कह रहे हैं कि ऑल्टरनेट अरेंजमेंट किया जाए, यानी कि सरकार ज़्यादा स्वायत्तता दे, फिर उसके बाद इनर लाइन परमिट आए, यानी जो भी वहाँ आएगा उसे परमिट लेकर आने की ज़रूरत है, और नॉन लोकल पॉपुलेशन को हटा दो, जितने भी आसाम बंगाल के लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं या फिर बिजनेस कर रहे हैं उन्हें वहाँ से हटा दिया जाए। फिर एक प्रॉब्लम ये भी आई है कि माओवाद माओइस्ट और मणिपुर इंसर्जेंट्स, खास करके पीएलए जो ऑर्गेनाइजेशन है जो थोड़ा सा कम्युनिस्ट लीनिंग है, उनके बीच में सरकार को कुछ लिंक्स मिले हैं, सुरक्षा एजेंसियों को लिंक मिले हैं कि ये दोनों आपस में तालमेल रख रहे हैं, जो माओइस्ट हैं छत्तीसगढ़ झारखंड वाले और पीएलए, क्योंकि कुछ जो माओइस्ट हैं वो ट्रेनिंग के लिए वहाँ भी गए थे और हथियारों की सप्लाई भी वहाँ से म्यांमार से स्मगलिंग करके हथियारों की सप्लाई भी पीएलए द्वारा करी जाती है। अब आते हैं मिजोरम पे। मिजोरम राज्य जो है अगर आप देखें तो उत्तर पूर्व में भी सबसे दूर दराज स्थित है। तो मणि मिजोरम की खास बात यह है कि मिजोरम एक सक्सेसफुल एग्जाम्पल है। यहाँ पे जो आंदोलन था अलग देश बनाने का या अलग राज्य बनाने, राज्य को अलग ज़्यादा स्वायत्तता देने का, इसे भारत सरकार ने सक्सेसफुली सॉल्व कर लिया था। तो ये जो मिजोरम का केस है बहुत इंपॉर्टेंट केस है। मिजोरम में 1966 से 86 के बीच में 20 साल तक ज़बरदस्त हिंसा चली थी। वहाँ पर भी मिजो नेशनल फ्रंट नाम का एक संगठन था जो ये कहता था कि मिजोरम को अलग देश बनाओ इंडियन यूनियन से अलग करके। और इसमें थोड़ा रेशियल और रिलीजियस ओवरटोन भी थे, यानी इसमें धर्म का भी कहीं पे एक एंगल था, क्योंकि मिजोरम में भी 88% क्रिश्चियन पॉपुलेशन है। याद रखना तीन क्रिश्चियन पॉपुलेटेड मेजॉरिटी स्टेट्स हैं इंडिया के अंदर। कौन कौन से हैं? मेघालय, मिजोरम और नागालैंड। कई लोग सोचते हैं गोवा क्रिश्चियन मेजॉरिटी है, ऐसा नहीं है। गोवा में क्रिश्चियन पॉपुलेशन 25-26% के आसपास ही है, उससे ज़्यादा नहीं है। गोवा हिंदू मेजॉरिटी है। ओके, तो केवल तीन राज्य हैं जो क्रिश्चियन मेजॉरिटी। अच्छा, मुस्लिम मेजॉरिटी राज्य भारत में कितने हैं? जम्मू एंड कश्मीर। अगर यूनियन टेरिटरी गिनो तो लक्षद्वीप भी हो जाता है, बाकी केवल जम्मू एंड कश्मीर है। तो यहाँ पे 66 में हिंसक आंदोलन शुरू हुआ, 80 तक, एटीज़ तक चलता रहा और 86 में फाइनली ये सॉल्व हो गया। मिजोरम अकॉर्ड साइन किया गया, मिजोरम समझौता साइन किया भारत सरकार और मिजो नेशनल फ्रंट ने। और इसमें क्या साइन किया गया कि मिजो नेशनल फ्रंट के जो नेता थे लाल डेंगा, इन्हें, इन्होंने कहा कि हम हथियार छोड़ देंगे, बदले में हमें पॉलिटिक्स में मतलब जो गवर्नमेंट है उसमें स्थान दिया जाए। तो ये एक बहुत बड़ी बात थी कि उस समय जो कांग्रेस का मुख्यमंत्री था वहाँ पे, उस कांग्रेस मुख्यमंत्री ने अपनी सीट छोड़ दी। उनका नाम था लाल थानावला। लाल थानावला ने अपनी खुद की सीट छोड़ी और जो हथियारबंद गिरोह के जो लीडर हैं लाल देंगा, उनको चीफ मिनिस्टर बना दिया गया। तो ये एक बहुत बड़ा त्याग था। मेरे, मैंने कभी भारत में चीफ मिनिस्टर्स को इस तरह से आ, अपनी कुर्सी या सत्ता छोड़ते हुए देखा नहीं है। मतलब जहाँ तक मैंने पॉलिटिक्स पढ़ी है या जहाँ तक मुझे पॉलिटी का ज्ञान है, तो आप लोग भी ध्यान रखिए इस तरह के चीफ मिनिस्टर बहुत कम होते हैं। तो इन्होंने शांति के लिए, अपने राज्य में शांति के लिए उस कांग्रेस चीफ मिनिस्टर ने अपनी सत्ता छोड़ दी। हालांकि बाद में वो फिर से चीफ मिनिस्टर बन गए, जब चुनाव हुए तो वो वापस जीत गए। लेकिन एक बार एमएनएफ जो कि रेबेल थे, यानी कि जो हथियारबंद संगठन था, उसने हथियार डाले और सरकार में शामिल हो गए। और ये जो मॉडल है ये क्या था, कश्मीर एग्रीमेंट वाला था, जो शेख अब्दुल्ला और इंदिरा गांधी के बीच में समझौता हुआ था, शेख अब शेख अब्दुल्ला इंदिरा अकॉर्ड्स, वही वाला फैशन था। वहाँ पे भी क्या किया था, शेख अब्दुल्ला के साथ समझौता किया कि जम्मू एंड कश्मीर भारत सरकार का अभिन्न अंग रहेगा, आर्टिकल 370 के अकॉर्डिंग गवर्न होगा, और शेख अब्दुल्ला को चीफ मिनिस्टर बना दिया गया था। ये वहाँ पे कश्मीर में हुआ था, वही मॉडल यहाँ फॉलो किया गया। तो ये देखो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की या इंडियन पॉलिटिशियंस की एक फ्लेक्सिबिलिटी है, इसकी कहीं कहीं पे दाद भी देनी पड़ेगी। हम हर जगह बुराई करते हैं, लेकिन जहाँ पे तारीफ बनती है वहाँ ये एक बहुत अच्छा प्रो पॉइंट है कि एक 20 साल के हिंसक आंदोलन को यहाँ पे रोक दिया गया बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल विल. तो जहाँ पे पॉलिटिशियन सोच लें कि ये काम करना है तो वो किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि कोई प्रॉब्लम। तो कश्मीर समस्या भी सॉल्व करी जा सकती है, लेकिन पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है। तो तीन फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है इस इस प्रॉब्लम को सॉल्व होने में। पहला, तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने काफ़ी सिंसियर एफर्ट दिखाए थे और मिजोरम के लोगों ने देखा कि हाँ ये मतलब हवा में बातें नहीं कर रहे हैं, जो ये कह रहे हैं वो होगा, ये वो करके दिखाएंगे। तो इतना भरोसा होना चाहिए नेताओं पे लोगों का। दूसरा, जो मीजो पॉलिटिकल लीडर्स थे उस समय, दोनों ने मैच्योरिटी दिखाई। तो लाल डेंगा जो कि एमएनएफ के लीडर थे और चीफ मिनिस्टर लाल थनावला, इन्होंने दोनों ने मैच्योरिटी दिखाई। थनावला ने अपनी गद्दी छोड़ी और लाल डेंगा को चीफ मिनिस्टर बनने दिया। और फाइनली मीजो सिविल सोसाइटी का इसमें काफ़ी बड़ा रोल था, खास करके महिलाएं, क्योंकि महिलाओं ने इस 20 साल की हिंसा में बहुत कुछ सहा था। तो महिलाएं इसमें काफ़ी एक्टिव थी कि नहीं अब शांति समझौता हो जाना चाहिए, बहुत हिंसा हो गई मिजोरम के अंदर। तो मिजोरम के जो ये नेता थे, इन्होंने बहुत ज़बरदस्त बदलाव देखा है। आज जो कई मिजोरम के एमएलए हैं वो एक समय में आतंकवादी हुआ करते थे सरकार की नज़रों में, बंदूक उठा के उन्होंने जंगलों में लड़ाई लड़ी है, लेकिन आज वो सेक्रेटरीट में बैठकर पॉलिसीज़ बनाते हैं या फिर डिबेट करते हैं। और इसका फ़ायदा पूरे राज्य को हुआ है। मिजोरम डेवलपमेंट में नॉर्थ ईस्ट में आज काफ़ी आगे है। वहाँ पे वाटर पाइपलाइंस, रोड्स, स्कूल्स बहुत डेवलप हुए हैं। खास करके स्कूल्स इतने डेवलप हो गए कि इस मीजो मीजो समझौते के पंद्रह साल के अंदर अंदर मिजोरम देश का सबसे लिटरेट राज्य बन गया था, सबसे ज़्यादा साक्षरता दर वाला राज्य बन गया था। साक्षरता दर 95 के ऊपर पहुंच गई थी। तो इंटीग्रेशन विद मेनलैंड भी चल रहा है। कैसे कि मीजो जो है वहाँ पे ऑफिशियल भाषा हिंदी भी है, वहाँ के लोग इंग्लिश तो समझते ही हैं, हिंदी भी सीख रहे हैं, क्रिकेट काफ़ी पॉपुलर है और इंग्लिश अच्छी बोलने के कारण मिजोरम के लोगों को सर्विस इंडस्ट्री में बहुत नौकरियां मिलती है। अगर आप देखेंगे होटल इंडस्ट्री, जहाँ पे भी हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री है, वहाँ पे मिजोरम के बहुत लोग आपको देखने को मिलेंगे। चाहे आप बैंगलोर देखिए, बेंगलुरु, I am sorry Bengaluru है, कोलकाता है, दिल्ली है, आप देखिए कई मिजोरम के लोग आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। एयरलाइंस, होटल, मतलब हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में। उसका कारण ये है कि इंग्लिश बहुत अच्छा है और ये दिखाता है कि राज्य की जो साक्षरता दर है उसने कहीं ना कहीं लोगों का फ़ायदा किया है। तो ये फ़ायदा होता है अगर देश समाज साक्षर होता है तो नौकरियाँ बढ़ती है, अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती हैं, समाज ऑटोमेटिकली तरक्की करता है। एक और अच्छा उदाहरण है जोरमथांगा, जो उस वक्त मीजो नेशनल फ्रंट के सेकंड इन कमांड हुआ करते थे, वाइस प्रेसिडेंट थे और ये डिफेंस मिनिस्टर थे। डिफेंस मिनिस्टर मतलब जो सरकार एमएनएफ चलाया करती थी, मतलब वहां पे यही होता है नॉर्थ ईस्ट में कि जो भी विद्रोही संगठन है वो अपनी खुद की सरकार चलाता है पैरेलल, उस सरकार के ये डिफेंस मिनिस्टर थे और सेकंड इन कमांड थे लालडेंगा के बाद। तो ये बाद में लालडेंगा बने, उसके बाद में ये भी चीफ मिनिस्टर बने। उन्नीस सौ अंठानवे के चुनाव में ये जीते, दस साल लगातार, दो बार दो टर्म तक ये चीफ मिनिस्टर रहे। जोरमथांगा जैसे व्यक्ति जो बंदूकें लेके अस्सी के दशक में लड़ाई लड़ता था, वो व्यक्ति आज भारत सरकार की मदद कर रहा है नगा और आसाम में शांति लाने के लिए। यानी यहाँ पे समझौता हो गया तो अब नगा और आसाम रेबल्स हैं उनके साथ बात करने की कोशिश करी जा रही है। तो ये काफ़ी बड़ी बात है कि एक ऐसा व्यक्ति जो रेडिकल सेपरेटिस्ट था, हिंसा पे उतारू था, उस व्यक्ति ने जिसने भारत से आज़ादी की बातें करी हो, वो व्यक्ति आज चीफ मिनिस्टर है, सक्सेसफुल चीफ मिनिस्टर है और भारत सरकार की दूसरे एरियाज़ में भी मदद कर रहा है। तो ये बताता है कि चाहे हालात कैसे भी हों, चीज़ें सुधर सकती है। ये इसका बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, तो इसे हमें पॉजिटिवली लेते हुए आगे बढ़ना है और इस एग्जाम्पल को आप कहीं दे सकते हैं। जैसे कभी पूछा जाए आपसे कि कश्मीर समस्या तो सॉल्व कर ही नहीं जा सकती, तो आप ये एग्जाम्पल दे सकते हैं मिजोरम का हमेशा। तो फिर से ये डिटेल्ड मैप है नॉर्थ ईस्ट का, एक बार बाउंड्रीज ज़रूर देख लीजिएगा, कौन किस कंट्री को टच कर रहा है, सिक्किम की किस किस देश के साथ बाउंड्री है, किस राज्य के साथ बाउंड्री है, मेघालय की कहाँ बाउंड्री है। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, बार बार देखते रहो, रिवाइज करते रहो, तभी अच्छे से याद होंगे कॉन्सेप्ट्स। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे मेघालय से। तो देखो मेघालय की लोकेशन देखो, सबसे पहले यहाँ है बांग्लादेश, ऊपर है असम। तो मेघालय जो है काफ़ी ट्रांजिट पॉइंट पे है। यहाँ से त्रिपुरा के जो आतंकवादी गुट हैं वो भी मेघालय में आना जाना रखते हैं। यहाँ से जो मणिपुर और एन एस सी एन है नागालैंड वाले, उनके लिए भी एक ट्रांजिट पॉइंट है बांग्लादेश की तरफ अगर जाना है, वहाँ से कुछ स्मगल करना है। और असम में जो उल्फा है उसके लिए भी एक इंपॉर्टेंट ट्रांजिट पॉइंट है अगर बांग्लादेश जाना है, क्योंकि उल्फा के बांग्लादेश और भूटान में काफ़ी सारे कैंप्स हैं। तो एक तो नॉर्थ ईस्ट insurgency का टफ होने का कारण भी यही है कि सारे जितने भी ये इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं, ये अपने जो बेस कैंप है, ट्रेनिंग कैंप्स हैं, ये इधर वाले या तो म्यांमार के अंदर ट्रेनिंग कैंप लगाएंगे, या जो उल्फा है वो भूटान का इस्तेमाल करेगा, मेघालय के ग्रुप हैं वो बांग्लादेश का यूज़ करेंगे, त्रिपुरा वाले भी यहाँ बांग्लादेश का यूज़ करेंगे, मिजोरम के ग्रुप जो हैं वो म्यांमार का करेंगे। तो ये टेरेन काफ़ी मुश्किल है। म्यांमार में भी यहाँ घने जंगल हैं, पहाड़ हैं, और म्यांमार की आर्मी भी इतनी इफेक्टिव नहीं है यहाँ पे कि वो सारे आतंकवादी संगठनों को यहाँ से खदेड़ दे। वहाँ पे खुद म्यांमार भी इसी समस्या से जूझ रहा है। ऐसा नहीं है कि म्यांमार में पूरी शांति है, यहाँ पीओके वाला हाल नहीं है कि पाकिस्तान समर्थन दे रहा है, ऐसी बात नहीं है। म्यांमार की सरकार इन्हें समर्थन नहीं दे रही, लेकिन म्यांमार की आर्मी के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि जंगलों में जा जाके वो सारे कैंप्स को तबाह कर दिया जाए। तो एक पॉइंट तो ये समझ लो आप, बहुत इंपॉर्टेंट था, ये मैंने आपको पहले ही मैप में समझा दिया कि क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन है और भारत की आर्मी कभी भी म्यांमार में जाकर या फिर बांग्लादेश में जाकर एक्शन नहीं ले सकती या भूटान में भी नहीं ले सकती। हम ये कर सकते हैं कि डिप्लोमेटिकली प्रेशर बना सकते हैं, तो जैसा हमने भूटान पे एक बार बनाया था और भूटान ने 2003 में असम का जो उल्फा संगठन है उसके सारे आतंकवादियों को वहाँ से खदेड़ खदेड़ दिया था। चलो शुरुआत करता हूँ मेघालय से। ये है मेघालय। मेघालय के अंदर ये वाला एरिया कहलाता है गारो हिल्स, तो यहाँ पे गारो आदिवासी रहते हैं। ये है खासी हिल्स, बीच वाला एरिया, तो यहाँ पे खासी आदिवासी मिलेंगे और जयंतिया। तो गारो खासी जयंतिया ये सीक्वेंस में ऐसे याद रख लेना, from west to east, Garo Khasi Jaintia. और जो हिल्स डिस्ट्रिक्ट के नाम है, हिल्स के नाम है, वैसे ही जनजाति समूह भी हैं, तो गारो जनजाति समूह, खासी और जयंतिया। अब इनमें आपस में भी बहुत प्रॉब्लम्स हैं और बाहर के लोगों से भी हैं, क्योंकि मेघालय में बांग्लादेश से काफ़ी लोग आके बस गए थे। जब साठ और सत्तर के दशक में माइग्रेशन चल रहा था, कई बांग्लादेशी आके यहाँ पे बस गए। असम के भी कई लोग यहाँ पे रहते हैं बिजनेस के पर्पज़ से। तो बाहर के लोग यानी लोकल्स वर्सेस फॉरेनर्स का भी डिबेट है, एक प्रॉब्लम, और एक आपस में इन गुटों का भी है जो अलग अलग जनजाति समूह को बिलोंग करते हैं। तो ये दो प्रॉब्लम है, ठीक है। एक तो ट्राइब्स वाली, याद रखना आपस में ट्राइब्स की नहीं बनती, और दूसरा जो tribe versus non tribal settlers है, यानी बांग्लादेशी, आसामी या कोई भी बाहर के, उत्तर भारत दक्षिण भारत के अगर लोग वहाँ बसे हुए हैं, तो ये भी एक प्रॉब्लम है।
तो इसके कारण लोगों को लगता है कि हमारी डेमोग्राफी जो पॉपुलेशन है वो पूरी चेंज हो जाएगी और ये एक बहुत बड़ा डर है कि हम माइनॉरिटी हो जाएंगे। ये डर सभी जगह है, हर राज्य में, चाहे वो असम हो, मेघालय हो, नागालैंड हो, उन्हें ये डर रहता है जो जनजाति समूह है कि बाहर के लोग इतने आके बस जाएंगे या बांग्लादेशी, जैसे आस-, असम में ये बहुत बड़ा इशू है कि हम यहाँ पे माइनॉरिटी हो रहे हैं। और ये ऐसे आंकड़ों से भी बहुत ज़्यादा डिबेट में आ जाता है ये पॉइंट। जैसे असम में, अ, कुछ साल पहले एक सेंसस हुआ था, 2011 के सेंसस में मातृभाषा पूछी जाती है, तो पहली बार ऐसा हुआ है कि 50% से कम लोगों ने आसामीज़ को अपनी मातृभाषा बताया, यानी अन्य भाषा है, बंगाली बोलने वाले लोगों की संख्या बढ़ गई, तीस, तीस के आसपास पहुंच गई, और दूसरी अन्य छोटी भाषाएं तो हैं ही, बोलियां हैं ही, लेकिन आसामीज़ बोलने वाले जो लोग थे वो पहली बार इत-, आज़ादी के इतिहास के बाद से या जब से सेंसस डेटा इकट्ठा हो रहा है उसके बाद पहली बार आसाम में 50% से कम लोगों ने आसामीज़ को अपनी मातृभाषा बताया। तो आसाम के लोगों का कहना है, अहोम लोग जो अपने आप को जो अहोम वंश का, अ, वंशज मानते हैं, उनका कहना है कि ये बहुत ही खतरनाक स्थिति है, आसाम में बांग्लादेशी या बाहर के लोग आए जा रहे हैं और सेम इशूज़ सभी जगह हैं। तो देखो मेघालय के अंदर भी इसी तरह का इशू है, माइनॉरिटी बनने की नौबत ना आ जाए, ट्रा-, ट्राइबल्स ये कहते हैं, तो इसीलिए अलग-अलग डिमांड है। तो सबसे पहला है G N L A। G N L A कहता है कि गारो लैंड बनाना है, अलग देश बनाना है, गारो लैंड, अलग देश नहीं तो कम से कम पूरी तरह से अलग स्टेट तो बनाए, बनाना ही है। तो ये है जी एन एल ए का उद्देश्य, ये गारो लोगों द्वारा बनाया गया है। तो पहले जब शुरुआत में देखो बना था ना ग्रुप, तो उसका नाम था एक एच एन एल सी, तो हैनीट्रॉप नेशनल लिबरेशन काउंसिल जो है, एच एन एल सी के अंदर पहले गारो, खासी, जयंतिया तीनों हुआ करते थे, लेकिन फिर गारोज ने अपना खुद का संगठन अलग कर लिया और उसके बाद से अब एच एन एल सी के अंदर मेनली खासी और जयंतियाँ हैं। तो गारोज का ये गारो लैंड बनाने का जो ड्रीम है, इसके कारण जी एन एल ए अलग हो गया। और पहले ये सभी ए, ए एन वी सी या फिर एल ए ई एफ या एन डी एफ बी के मेंबर्स हुआ करते थे। तो जी एन एल ए भी वही सब करता है जो नागालैंड, नागालैंड और मिजोरम, आई एम सॉरी, मणिपुर के संगठन करते हैं, एक्सटॉर्शन, अटैक्स, बॉम्बिंग्स। और मेघालय के अंदर काफ़ी वायलेंस हुआ है जी एन एल ए की एक्टिविटीज़ के कारण। फिर दूसरा है Achik national volunteer council, A N V C की स्थापना हुई थी 95 में, और इन, इन्हें क्या बनाना है, अचिक लैंड बनाना है गारो हिल्स के अंदर। गारो हिल्स के अंदर भी इन्हें एक अलग अचिक लैंड बनाना है, वो एक अलग जनजाति समूह के लिए। अभी फिलहाल ए एन वी सी जो है उसने सरकार के साथ एक शांति समझौता साइन कर रखा है। फिर से एच एन एल सी पे आते हैं। एच एन एल सी जो है उसकी मेन डिमांड ये है कि जो मेघालय के अंदर गारोस का डोमिनेशन हो गया है उसे ख़त्म करना है, कि गारो बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं पॉलिटिक्स को, पब्लिक लाइफ को, और साथ साथ में जो नॉन ट्राइबल बाहर के लोग हैं जैसे बांग्लादेशी, आसाम के लोग हैं, इन्हें ये कहते हैं डखार, तो इन्हें भी हमें ज़्यादा डोमिनेट नहीं करने देना है। खासी और जयंतिया का जो समाज में, पॉलिटिक्स में, सरकारी नौकरियों में हिस्सा है वो पूरा मिलना चाहिए, क्योंकि ये भी हिंसा पे उतर आया था, तो इसीलिए इसे भी सरकार ने 2000 में बैन कर दिया। ये भी एक बैंड मिलिटेस्ट, मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है क्योंकि इन्होंने हिंसा का रास्ता अपना रखा है। तो A N V C, H N L C और जी एन एल ए, ये तीन इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं। एच एन एल सी ने कई अन्य उत्तर पूर्व के संगठनों से अपने रिश्ते अच्छे बनाए, जैसे N S C N I M, फिर एन डी एफ बी, बोडोलैंड वाला जो ऑर्गेनाइजेशन है, अगले लेक्चर में इसके बारे में बात करूंगा, उल्फा जो अभी आएगा आगे, और एन एल एफ टी।
क्योंकि मैंने आपको बताया मेघालय एकदम क्रॉस रोड पे है, तो मेघालय में त्रिपुरा, नागालैंड, आसाम सभी जगह से अगर बांग्लादेश जाना है या कुछ स्मगलिंग करनी है तो सभी से अच्छे कॉन्टैक्ट रखने, यहाँ पे एच एन एल सी से अच्छे कॉन्टैक्ट रखने इन सभी के लिए भी ज़रूरी हैं। तो एन एस सी एन ने एच एन एल सी को कई बार पैसों से या फिर फाइनेंशियली या फिर बंदूकों से सपोर्ट किया है और एच एन एल सी के ज़्यादातर जो नेता हैं वो ढाका में रहते हैं या फिर बांग्लादेश से ऑपरेट करते हैं और एच एन एल सी अपने पैसे कमाने के लिए बांग्लादेश में बिजनेसेस भी ऑपरेट करता है। फिर एक छोटा सा ऑर्गेनाइजेशन है गारो हिल्स लिबरेशन आर्मी। इसमें मेनली जो पुलिस या आर्मी छोड़कर आए हैं वो लोग हैं और ये भी गुरिल्ला अटैक सरकार या पुलिस के खिलाफ करते रहते हैं। अब मेघालय के अंदर किडनैपिंग और रैंसम यानी कि फिरौती वसूलना ये सब बहुत कॉमन हो चुके हैं, खास करके जो पश्चिमी डिस्ट्रिक्ट हैं। पश्चिम में क्या है, गारो हिल्स, क्योंकि वहाँ पे कोयला काफ़ी मिलता है तो जो भी कोयल कोयले की खदान के मालिक हैं उनसे बहुत पैसा वसूला जाता है, उनके उनके घर वालों को किडनैप कर लिया जाता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे एथनिक टेंशन बढ़ती जा रही है, खास करके जो बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स हैं उनके बीच और लोकल लोगों के बीच में काफ़ी टेंशन्स रहती हैं और कई बार क्लैशेस, झड़प भी हो जाती है छोटी छोटी बातों पे। फिर उसके बाद क्राइम भी यहाँ पे बढ़ता जा रहा है। क्राइम यानी कौन सा क्राइम? गांजा, कोकेन की स्मगलिंग, अफीम की स्मगलिंग और उसके अलावा हथियारों की स्मगलिंग, नारकोटिक्स, ब्लैक मार्केटिंग। तो मेघालय क्योंकि बांग्लादेश और भारत के बीच में एक इंपॉर्टेंट स्मगलिंग रूट पे है तो ये सारी परेशानियाँ यहाँ बढ़ती ही जा रही हैं। अब बात करते हैं त्रिपुरा की। त्रिपुरा तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। एक समय में ये प्रिंसली स्टेट था, त्रिपुरी डायनेस्टी का यहाँ पे शासन था कई सौ साल तक और अंग्रेज़ों के समय ये एक इंडिपेंडेंट प्रिंसली स्टेट था, मतलब ऑब्वियसली बात है अंग्रेज़ों के अधीन। लेकिन जब भारत आज़ाद हुआ तो यहाँ पे एक समस्या हुई। क्या समस्या? कि बांग्लादेश यानी आज का जो बांग्लादेश है वो उस समय पाकिस्तान में चला गया, पाकिस्तान बन गया। तो जो इस एरिया में हिंदू रहते थे वो सारे माइग्रेट करके यहाँ पर आ गए, क्योंकि उनके नज़दीक में भारत की यही वाली टेरिटरी थी, यही वाला एरिया था। तो काफ़ी हिंदू <clears throat> काफ़ी बंगाली हिंदू माइग्रेट करके त्रिपुरा में आके रहने लग गए। तो फिर से यहाँ पर भी वही प्रॉब्लम हुई, मूल निवासी यानी इंडिजिनस जो ट्राइबल पॉपुलेशन है और वर्सेस जो बाहर से आकर रह रहे हैं बंगाली लोग। अब स्थिति यह है कि 2011 सेंसस के अनुसार जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो स्टेट की 30% है और 70% जो है वो नॉन ट्राइबल पॉपुलेशन है। तो ट्राइबल्स का यहाँ पे ये कहना है कि फिर से हम यहाँ पे कम होते जा रहे हैं और जो बाहर से आए हैं पिछले 70-80 सालों में वो लोग बढ़ते जा रहे हैं। तो ये समस्या त्रिपुरा के अंदर काफ़ी है। और त्रिपुरा आपको बता दूं कि मेनली एक हिली, पूरी तरह से पहाड़ी राज्य है, कनेक्टिविटी का बहुत यहाँ पे अभाव है। केवल एक हाईवे है, नेशनल हाईवे, जो यहाँ पे मेन लैंड इंडिया से त्रिपुरा को जोड़ता है। इसीलिए भारत सरकार कोशिश कर रही है और भारत सरकार सक्सेसफुल भी रही है कि बांग्लादेश के थ्रू कनेक्टिविटी लिंक मिल जाए। यानी कोलकाता से अगरतला का डिस्टेंस वैसे ज़्यादा नहीं है, केवल 500-600 किलोमीटर है, लेकिन बांग्लादेश से होकर तो वहाँ से बस सर्विस चालू हो गई है, ट्रेन सर्विस चालू करने की कोशिश की जा रही है। और ये भी कोशिश है कि नीचे यहाँ पे चितगोंग पोर्ट जो है, चितगोंग पोर्ट से डायरेक्ट एक्सेस मिल जाए त्रिपुरा को। तो ये सारी कोशिशें करी जा रही है भारत सरकार द्वारा, क्योंकि त्रिपुरा वैसे अगर आप जाओ कोलकाता से त्रिपुरा जाना है तो आपको पूरा पश्चिम बंगाल, असम, उसके बाद असम पूरा क्रॉस करके फिर यहाँ से आओगे आप एन एच एट से, तो ये लगभग 1500 किलोमीटर की जर्नी हो जाती है। इसमें 3 से 4 दिन लग जाते हैं बाय रोड।
और ये जो हाईवे है ये बारिश में इतना पुअर हाईवे है, इसकी हालत इतनी ख़राब हो जाती है कि यहाँ पे केवल मिट्टी और कीचड़ बचता है जिसमें ट्रक्स फंस जाते हैं। तो हर साल दो तीन महीने ये हाईवे पूरी तरह से ख़राब स्थिति में रहता है। अभी हालांकि जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस वक्त ये न्यूज़ आ रही थी कि हाईवे बनाया जा रहा है और ऑलमोस्ट अच्छी कंडीशन में हो गया है, तो अब ये ऑल वेदर रोड है, यानी ये प्रॉपर टारमैक बना दिया गया है, तो अब ये बारिश के अंदर ख़राब नहीं होगा। बाकी ये पहले जैसे आप नेशनल हाईवे आपने देखे होंगे उत्तर दक्षिण भारत में, वैसे ये नेशनल हाईवे नहीं है जिस जो आप बारिश के समय भी आराम से इस पर गाड़ी चला सको, यहाँ पे गाड़ियाँ सारी फंस जाती थी। तो त्रिपुरा के साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जोग्राफी की। एक तो पहाड़ी इलाका, फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा है, फॉरेस्ट कवर राज्य का पिचहत्तर प्रतिशत से भी ज़्यादा है, तो फॉरेस्ट एरिया बहुत ज़्यादा है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स थे insurgency को कंट्रोल करने के लिए। अब त्रिपुरा में जो हिंसा है वो उन्नीस सौ नब्बे के दशक में शुरू होती है। यहाँ पर एक ऑटोनॉमस हिल काउंसिल है, Tripura tribal areas autonomous district council. इस ऑटोनॉमस काउंसिल ने बार बार ये डिमांड करी कि हमें स्वायत्तता ज़्यादा दी जाए। तो फाइनली भारत सरकार, राज्य सरकार और काउंसिल के बीच में एक समझौता हुआ और स्वायत्तता बढ़ा दी गई। गवर्नमेंट ने तब से इस आंदोलन को कंट्रोल कर लिया है और दो हज़ार तीन के बाद से हिंसा कम होती जा रही है। अब ये देखो, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जो हैं वो कौन से शेड्यूल के तहत होती हैं बताओ आप, शेड्यूल फाइव या शेड्यूल सिक्स? कौन से वो राज्य थे? ए एम एम टी याद आया, कुछ पॉलिटी में पढ़ाया था, कौन कौन से राज्य थे ए एम एम टी के अंदर और कौन से नहीं थे। तो आपको ये होमवर्क है, जाके इसे लिख लो कि कौन कौन से राज्य के अंदर ऑटोनॉमस काउंसिल शेड्यूल फाइव के अंडर में आएंगी और किसमें शेड्यूल सिक्स के अंडर में आएंगी। तो त्रिपुरा का ज़्यादातर एरिया आप देखो जोग्राफिकली जितना भी कलरफुल एरिया दिख रहा है ये पूरा ऑटोनॉमस काउंसिल के अंडर में आता है। ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट एरिया तो ऑटोनॉमस काउंसिल के अंडर में है। और पूरे नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारी ऑटोनॉमस काउंसिल है। आप यहाँ देखो गोरखालैंड, बोडोलैंड, गारो खासी, जयंतिया हिल्स, कार्बी आंगलोंग, डीमा हसाओ। यहाँ पे देखो कुछ डेटा दिया हुआ नहीं है इस मैप के अंदर। मणिपुर और नागालैंड के अंदर भी काफ़ी सारी ऑटोनॉमस काउंसिल है, खास करके मणिपुर में भी बहुत हैं। तो ये सारा डेटा भी पूरा नहीं है। यहाँ पे देखो मिजोरम के अंदर भी चकमा और मार या फिर लाई ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, और त्रिपुरा के अंदर देख सकते हो आप जो मेनली जो पहाड़ी एरिया है वो पूरा का पूरा ऑटोनॉमस हिल काउंसिल में आता है। तो इसका मैं आपको बताना ये चाहता हूँ इस मैप के माध्यम से कि जितने भी <clears throat> पहाड़ी एरिया हैं जहाँ ट्राइबल पॉपुलेशन ज़्यादा है, सरकार यही कोशिश करती है कि ऑटोनॉमस काउंसिल बना के दे दी जाए। ऑलराइट, तो अब हम देखते हैं इस insurgency की शुरुआत कैसे होती है। नाइनटीन सेवेंटी वन में एक ग्रुप बना त्रिपुरा उपजाति जुबा समिति, फिर बना त्रिपुरा नेशनल वॉलंटियर्स नाइनटीन एटी वन में। लेकिन अभी जो पिछले बीस तीस सालों से मेन ऑर्गेनाइजेशन है वो है national liberation front of Tripura N L F T, जो नाइनटीन एटी नाइन में बना था। और इसका आर्म्ड विंग जो हथियारबंद इसका आ, आ, आर्मी है इसकी, वो है नेशनल होली आर्मी और ऑल त्रिपुरा टाइगर फोर्स। और इन्होंने क्या लक्ष्य रखा है कि भारत से अलग होकर त्रिपुरा को अलग देश बनाना है, इंडिपेंडेंट त्रिपुरी स्टेट।
एनएलएफटी को भारत ने एक आतंकवादी संगठन घोषित कर रखा है और ये जो दो आउटफिट हैं इन्होंने क्या कहा कि हमें एक तो देश से आज़ाद होना है, हमें एक अलग आज़ाद देश बनाना है भारत से आज़ाद होकर। फिर जो त्रिपुरा किंगडम का 1949 में भारत के साथ विलय हुआ था उसके ये खिलाफ हैं। फिर इन्होंने एक डिमांड रखी कि त्रिपुरा को जितनी हो सके उतनी सॉवरेंटी दो, जितने भी बाहर से लोग आए हैं, इलीगल माइग्रेंट्स हैं, बांग्लादेश से आए, उन्हें निकाल बाहर, बाहर फेंको। और जो लैंड रिफॉर्म्स हैं उसके तहत सारा ज़मीन, सारी ज़मीन जो है वो आदिवासी लोगों को वापस, ट्राइबल पीपल को वापस दे दी जाए, यानी जनजाति समूह जो है वहाँ के इंडिजिनस लोग हैं, वहाँ के मूल निवासी हैं, उन्हें ये ज़मीन वापस कर दी जाए। तो उन्नीस सौ पंचानवे तक तो ये insurgency इतनी ज़्यादा हिंसक नहीं थी, लेकिन 96 और 2004 इन 10 सालों में, ये 8 सालों में ये काफ़ी हिंसक हो गई और हिंसा बढ़ती गई। और हिंसा का बढ़ने का कारण था कि एक तो जो रिस्पॉन्स था वो थोड़ा स्टेट का स्लो था, टेरेन काफ़ी टफ है, मैंने आपको बताया, बॉर्डर्स बहुत पोरस हैं, बांग्लादेश के साथ कोई फेंसिंग नहीं है, तो ट्रांस बॉर्डर जो हैं ये एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते थे अपने कैंप्स लगा के, या फिर आतंकवादियों को एक जगह से दूसरी जगह भेजना बहुत आसान था। बांग्लादेश में इन्हें सेफ हेवन मिला, सेफ हेवन मतलब शरण मिली। कारण ये था कि उस समय की जो बांग्लादेश सरकार थी वो भी इन्हें सपोर्ट कर रही थी, फिर आईएसआई जैसी एजेंसियां हैं वो भी वहाँ पे बांग्लादेश से इन्हें सपोर्ट कर रही थी, तो इसी कारण ये insurgency काफ़ी बढ़ गई। फिर त्रिपुरा के अंदर भी वही समस्या थी, एक्सटॉर्शन और लेवीज़, मानी इलीगल टैक्स लिया जाता है, जो भी ट्रक वहाँ पे एंटर हो रहा था, जो भी कोई बाहर से आता था उनसे टैक्सेस लिए जाते थे, बिजनेसेस काम नहीं कर सकते थे, तो इसके कारण ये, ये हिंसा बढ़ती गई, insurgency बढ़ती गई और day to day life Tripura की ख़राब होती गई और कई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बंद हो गए और राज्य की खुद की अथॉरिटी पे एक क्वेश्चन मार्क लग गया था। लेकिन ऐसे समय में जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे त्रिपुरा के माणिक सरकार, जो भारत के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले लोगों में से एक हैं, माणिक सरकार ने अच्छी लीडरशिप दिखाई और आर्मी के साथ मिलकर काफ़ी अच्छी स्ट्रैटेजी बनाते हुए इस insurgency को ख़त्म किया। अगर आप मेंस का आंसर लिखते हो और आपसे पूछा जाए कि किसी भी राज्य में अगर insurgency को कम करना है, ख़त्म करना है, तो क्या क्या कदम उठाए जा सकते हैं, तो आप ये डायरेक्टली ये स्टेप्स लिख सकते हो, ये वाले और ये वाले, कि इन स्टेप्स के द्वारा insurgency हटाई जा सकती है। तो क्या-क्या स्टेप्स हैं? पहला ये कि जो भी काउंटर insurgency ऑपरेशन है उसमें एरिया डोमिनेशन आर्मी का बहुत फास्ट होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। साइकोलॉजिकल ऑपरेशन हो, यानी ऐसा नहीं कि आप जाके अंधाधुंध लोगों पे गोलियां चलाओ, उससे क्या होगा कि आम जनता आर्मी के और स्टेट के खिलाफ हो जाएगी, ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर होने चाहिए, जनता के साथ संवाद हमेशा जारी रहे। डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा ध्यान दो, मीडिया को मैनेज करो, अखबारों के अंदर वही न्यूज़ आनी चाहिए जो सरकार को फेवरेबल लाइट में दिखाए। मतलब मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि सरकार सेंसरशिप दे दे, लेकिन अखबारों में ऐसी न्यूज़ ना आए जो गलत है या फिर फेक न्यूज़ है या सरकार को बिना बात के क्रिटिसाइज़ कर रही है। Civic action programme of security forces, यानी आर्मी अपने लेवल पे भी सिविक प्रोग्राम चलाती है, ये सारे फैक्टर थे। और पॉलिटिकल प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑटोनॉमी देना एक बहुत बड़ा स्टेप था कि जो हिल काउंसिल है, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट हिल काउंसिल, उसे ऑटोनॉमी ज़्यादा उसे दे दी गई, तो वो भी एक बहुत बड़ा स्टेप था। तो इन्हीं सब कारणों से त्रिपुरा की जो insurgency है वो सॉल्व हुई है और हमें ये उदाहरण मिलता है कि कहीं भी insurgency ख़त्म करना पॉसिबल है। It is not impossible, it is possible. तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यही इसी लाइन पे पूछा जाएगा और आपको ये सारी बातें वहाँ पे लिखनी है कि लीडरशिप अच्छी होनी चाहिए, मल्टी डायमेंशनल स्ट्रैटेजी है, एक लंबे समय का विजन होना चाहिए और ग्रोथ पे, सोशो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर पे, इन सभी पे ध्यान देने की आवश्यकता है। अब हम आते हैं अरुणाचल प्रदेश पे। अब आप सोच रहे होंगे अरुणाचल प्रदेश में कौन सी हिंसा है, हमने तो कभी सुना नहीं। तो देखो, इतनी हिंसा नहीं है, लेकिन अरुणाचल प्रदेश की जो ज्योग्राफी है वो ऐसी है कि इसके कारण अरुणाचल प्रदेश ट्रांजिट पॉइंट पे है। अब उल्फा जो कि यहाँ ऑपरेट करता है असम में, वो अपने कैंप्स लगाता है म्यांमार में और वो यहाँ से आने जाने के लिए इन रास्तों को इस्तेमाल करता है। तो ये वाले जो डिस्ट्रिक्ट है ना, इनके नाम आपको पता होनी चाहिए, लोहित, चांगलांग और तिराप। और यहाँ पे एक लॉन्गडिंग डिस्ट्रिक्ट और है जो तिराप में से काट कर बनाया गया था। इन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर एक तो उल्फा का थोड़ा सा दबदबा है, दूसरा एन एस सी एन, यहाँ पे नागालैंड है तो यहाँ से एन एस सी एन इन एरियाज़ के अंदर भी अपनी एक्टिविटीज़ जारी रखता है और नाइन्टीज़ के बाद बढ़ा दी, क्योंकि यहाँ पे नगा लोग रहते हैं, यहाँ पे नगा पॉपुलेशन है इन तीन डिस्ट्रिक्ट के अंदर, इन तीन चार डिस्ट्रिक्ट्स में, ठीक है, यहाँ तक। तो ये वाला जो हिस्सा है ये एन एस सी एन यानी नागालैंड वाला जो ऑर्गेनाइजेशन है और उल्फा जो असम का ऑर्गेनाइजेशन है, इनके दबदबे के कारण अरुणाचल में यहाँ पे प्रॉब्लम है। और क्या क्या प्रॉब्लम है आगे देखते हैं। तो अरुणाचल के जो पूर्वी डिस्ट्रिक्ट हैं तिराप, चांगलांग, लोंगडिंग, इनके अंदर एन एस सी एन जो कैडर हैं वो बहुत एक्टिव हैं और एन एस सी एन में भी जो दो गुट हैं, N S C N I M और एन एस सी एन के, ये आपस में यहाँ पे बहुत लड़ते हैं। मतलब इनका टर्फ वॉर चलता है कि कौन ज़्यादा यहाँ पे डोमिनेंट हो सकता है, कौन ज़्यादा दबदबा बना सकता है, क्योंकि नागालैंड में तो जिसे जो एरिया पे कब्जा करना था उसने कर लिया। अब ये वाली टेरिटरी जो है ये इनके लिए नई नई टेरिटरी थी, न्यू एरिया था, तो इसमें इन्होंने पूरी कोशिश करी कि अपना दबदबा बनाया जाए और इसके कारण बहुत हिंसा हुई। तो यहाँ पे किडनैपिंग्स काफ़ी हुई, एक्सटॉर्शन हुआ, ये नब्बे के दशक से चला आ रहा है। और ये जो फैक्शनल क्लैश है इसके कारण अभी भी वहाँ पे कभी-कभी हिंसा शुरू हो जाती है। इसके अलावा उल्फा आई जो परेश बरुआ का संगठन है, अभी बताऊंगा क्या है परेश बरुआ, कौन है, उल्फा कौन है। तो उल्फा आई का यहाँ पे काफ़ी प्रेजेंस है। ये इन डिस्ट्रिक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं म्यांमार आने जाने के लिए, इनके लिए रास्ता है। और यहाँ पे बहुत ही घने जंगल हैं, तो जैसे मानभूम रिजर्व फॉरेस्ट है लोहित डिस्ट्रिक्ट में, इसे इसका इस्तेमाल किया जाता है ट्रांजिट कैंप के लिए। देखो एक दिन में ये जर्नी पूरी नहीं हो सकती, तो यहाँ से यहाँ तक आने के अंदर बीच में रुकना पड़ता है, ट्रेनिंग वगैरह चलती रहती है। तो यहाँ लोहित वाले डिस्ट्रिक्ट में ट्रांजिट कैंप्स लगाए जाते हैं और फिर असम में हिंसक घटनाएं करी जाती है। और असम क्या है, प्लेन्स का एरिया है, तो यहाँ पे आर्मी के ऑपरेशन आराम से होते हैं, छुपने की जगह नहीं है। तो जैसे ही कोई यहाँ पे आतंकवादी घट-, घटना घटती है और उल्फा के जो कैडर हैं वो जाके अरुणाचल के पहाड़ों में और जंगलों में छुप जाते हैं, क्योंकि ये तो पूरा पहाड़ी इलाका है, हिमालय पर्वत है और बहुत ही घना जंगल है। तो यहाँ पे इस प्लेन वाले एरिया से निकल कर वो अरुणाचल के इन एरियाज़ के अंदर जाके छुप जाते हैं या फिर क्रॉस करके म्यांमार चले जाते हैं। तो इसीलिए ये डिस्ट्रिक्ट जो हैं इतने स्ट्रेटेजिक हैं।
फिर यहाँ पे कुछ ऐसी जानकारी भी मिली थी कि सीपीआई माओइस्ट है, जो नक्सलवादी हैं, वो भी इस एरिया का इस्तेमाल कर रहे हैं हथियार स्मगल करने के लिए या फिर एनएससीएन से आ, कुछ सहायता प्राप्त करने के लिए। तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू बीच में आया था। अब हमें नहीं पता कि कितने एक्सटेंट तक इसका इस्तेमाल किया जा रहा है इस रास्ते का। फिर एक इशू है चकमा और हाजोंग रिफ्यूजीज़ का। तो अरुणाचल के लोगों का ये कहना है, खास करके अरुणाचल प्रदेश स्टूडेंट्स यूनियन का, कि चकमा और हजांग रेफ्यूजीज़ जिन्हें वहाँ पे बसाया गया है अरुणाचल में, वो हमारे लोकल लोगों के हकों को खा रहे हैं। हमारा जो हक है वो कम होता जा रहा है। पश्चिमी क्षेत्र में टिबेटन, भूटानीज़ और नेपालीज़ आ रहे हैं। तो अरुणाचल के जो ट्राइब्स हैं उनका कहना है कि देखो ये वाला एरिया क्योंकि भूटान, नेपाल यहाँ से नज़दीक है, आसाम से नज़दीक है, तो यहाँ पे तो इन लोगों का दबदबा है, बाहरी लोगों का। सेंट्रल अरुणाचल के अंदर जो बंगाली, जो बांग्लादेशी यहाँ पे आकर असम में आ गए थे, वो भी यहाँ पे बिजनेस वगैरह करने के लिए, जॉब्स के लिए आ रहे हैं। और ये वाला जो एरिया है यहाँ पे सरकार ने चकमा और हजाोंग रेफ्यूजीज़ को बसा दिया था। अब ये चकमा और हजाोंग कौन होते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, सुनो। ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश के अंदर ये है चितगोंग, और चितगोंग के अंदर भी जो मिज़ोरम से लगता हुआ एरिया है ना, ये वाला, ये है बहुत ही पहाड़ी इलाका। जैसा मिज़ोरम है वैसा ही ये भी पहाड़ी इलाका है। और यहाँ पे एक आदिवासी, कई आदिवासी ग्रुप रहते हैं, लेकिन उनमें सबसे बड़ा जो ग्रुप है वो है चकमा, और ये होते हैं बुद्धिस्ट। तो जैसे लद्दाख के अंदर मेजॉरिटी बुद्धिस्ट हैं, वैसे ही यहाँ चकमा में भी बुद्धिस्ट थे। अब हुआ ये कि टू नेशन थियरी के अनुसार बंटवारे में क्या होना था, जो हिंदू एरियाज़ हैं वो इंडिया में जाएंगे, जो मुस्लिम पॉपुलेटेड हैं वो पाकिस्तान में जाएंगे। लेकिन चितगोंग जो है, चितगोंग इस पूरे डिवीज़न के साथ जुड़ा हुआ था। ये है सिलहट, ठीक है, सिलहट डिवीज़न के साथ जुड़ा हुआ था। ये है सिलहट डिवीज़न, सिलहट के अंडर ही चितगोंग आता था। हुआ ये 47 में आज़ादी के समय यहाँ पे कराया गया रेफरेंडम। अब सिलहट की आबादी तो थी पूरी मुस्लिम मेजोरिटी, तो सिलहट ने वोट किया कि हमें ज्वाइन करना है पाकिस्तान। तो सिलहट के साथ साथ ये चितगोंग भी अटैच अटैच होके पाकिस्तान पहुंच गया। अब ये पहाड़ों में रहते हैं, इनकी जनसंख्या कम है, लेकिन है तो ये मेजॉरिटी बुद्धिस्ट ये वाला एरिया, इन्हें ज्वाइन करना था भारत, लेकिन ये भारत में ज्वाइन नहीं हो पाए, सिलहट के साथ पाकिस्तान में चले गए। फिर पाकिस्तान के बाद बांग्लादेश बना, तब भी इन्होंने कोशिश करी कि बांग्लादेश से अलग होकर भारत में शामिल हुआ जाए। यहाँ पे जो चकमा है उन्होंने कुछ ने हथियार भी उठाए, एक गुरिल्ला वॉर भी लड़ा बांग्लादेश की आर्मी के खिलाफ, और फाइनली 97 में जाके बांग्लादेश की सरकार और इनके बीच में समझौता हुआ। लेकिन इस पूरे कार्यकाल में, यानी ये फिफ्टीज़ सिक्सटीज़ का जो टाइम था जब भारत आज़ाद हुआ था, उसके बाद कई चकमा आकर मिज़ोरम में, त्रिपुरा में बस गए। प्रॉब्लम ये हुई कि मिज़ोरम के जो मीज़ो लोग थे वो उन्हें यहाँ नहीं चाहते थे, वो कहते थे तुम बाहरी हो, हम यहाँ के लोकल हैं। तो सरकार ने क्या एक बीच का रास्ता निकाला कि अरुणाचल प्रदेश का ये वाला जो एरिया है इसमें आबादी ना के बराबर थी, मतलब बहुत ही स्पार्सली पॉपुलेटेड है, बहुत कम आबादी थी। तो सरकार ने कहा चलो चकमास को और हजोंग्स को, हजोंग भी एक आदिवासी हैं लेकिन ये हिंदू होते हैं, ठीक है, हजोंग हिंदू हैं और चकमा बुद्धिस्ट हैं।
तो ये कहाँ से आए थे? चितगोंग हिल ट्रैक्ट से, इस एरिया से, चितगोंग हिल ट्रैक्ट से मिजोरम और त्रिपुरा में। तो यहाँ के लोग इन्हें यहाँ नहीं चाहते थे मिजोरम और त्रिपुरा में, तो सरकार ने इन्हें बसा दिया कहाँ पे? इन डिस्ट्रिक्ट में, ये जो ईस्ट वाले डिस्ट्रिक्ट है ना अरुणाचल प्रदेश के, जहाँ पे आबादी बहुत कम थी। लेकिन अब जैसे जैसे इनकी आबादी बढ़ती जा रही है वैसे वैसे अरुणाचल प्रदेश के जो लोकल आदिवासी हैं, जनजाति समूह हैं, वो कह रहे हैं कि चकमास को अब यहाँ पे हटाया जाए, यानी आपस में क्लैशेस, टेंशन्स चली आ रही हैं। तो ये है पूरा चकमा और हजोंग रेफ्यूजीज़ का इशू। तो ये आसाम अरुणाचल प्रदेश में प्रॉब्लम है। अब अरुणाचल, अरुणाचल में इतनी हिंसा नहीं है, लेकिन इश्यूज़ हैं, सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज़, और आपको पता होने चाहिए। वैसे चकमा और हजांग रेफ्यूजी, रेफ्यूजीज़ के ऊपर StudyIQ के चैनल पे एक अलग पूरा वीडियो भी बना हुआ है, अगर आप वो भी देखना चाहते हो तो देख सकते हो, डॉक्टर गौरव गर्ग द्वारा वो बनाया गया है। अब आ जाते हैं असम पे। ये है असम। असम में पहली चीज़ ये देखो कि असम में बहुत सारे यहाँ जनजाति समूह हैं। असम हालांकि प्लेन से, लेकिन कुछ पहाड़ी इलाके यहाँ भी हैं, जैसे ये कार्बी आंगलोंग, दीमा हसाओ, ये वाला। अब कार्बी आंगलोंग, दीमा हसाओ और ये बोडोलैंड, ये सारे ऑटोनॉमस एरियाज़ हैं, यानी इन्हें भी स्वायत्तता मिली हुई है काफ़ी हद तक, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव पावर्स मिले हुए हैं। और उस, ये ग्रीन कलर में जो डिस्ट्रिक्ट हैं ये सारे ऑटोनॉमस हैं। अब नागालैंड की बात असम को सबसे वॉलेटाइल कहा जाता है, यानी यहाँ पे सबसे ज़्यादा समस्या है सेकंड नंबर पे आफ्टर नागालैंड। अब देखो ये कोई पैमाना नहीं है नापने का कि कौन ज़्यादा हिंसक है, ठीक है असम की साइज़ अलग है तो यहाँ पे एक स्केल अलग होगा, नागालैंड थोड़ा छोटा राज्य है असम के कंपैरिजन में, लेकिन प्रॉब्लम तो सभी जगह है। खैर आप उसमें मत जाइए, सेमेंटिक्स में नहीं जाना है हमें। आपको याद रखने की चीज़ ये है कि असम में एक आंदोलन शुरू होता है 1970 के दशक के एंड में, 1979 के असम आसपास। ऑल असम स्टूडेंट यूनियन या फिर जैसे इसे कहा जाता है आसू, इन्होंने एक आंदोलन शुरू किया जो शुरुआत में तो अहिंसात्मक था, केवल प्रोटेस्ट होते थे, धरना प्रदर्शन था कि जितने भी बांग्लादेशी असम में आकर रह रहे हैं पिछले 30 सालों से उन्हें वापस भेजा जाए या फिर उन्हें हटाया जाए, क्योंकि 50 और 60 के दशक में बांग्लादेश में काफ़ी दिक्कत चल रही थी और इस प्रॉब्लम के कारण पाकिस्तान, वेस्ट पाकिस्तान की जो लीडरशिप है वो यहाँ पे काफ़ी अत्याचार कर रही थी, इसलिए कई लोग करोड़ों की संख्या में बांग्लादेश से माइग्रेट होकर असम में आ गए थे, यानी ईस्ट पाकिस्तान से माइग्रेट करके असम, मेघालय, त्रिपुरा, इन सभी एरियाज़ में चले गए थे। तो ये जो प्रोटेस्ट हैं धीरे धीरे हिंसात्मक होता गया और 83 में जो चुनाव हुए थे असम में उसका इन्होंने बॉयकॉट किया लीडर्स ने, और उसके बाद और हिंसा हुई। फाइनली 85 में राजीव गांधी सरकार ने असम अकॉर्ड्स साइन किए। तो असम स्टूडेंट्स यूनियन के साथ भारत सरकार ने ये समझौता किया और इस समझौते में ये तय किया गया कि एक एनआरसी ड्राफ्ट बनाया जाएगा, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स बनाया जाएगा, उसमें हम लिखेंगे कि कौन-कौन भारत का नागरिक है और नहीं है, और नागरिकता पाने के लिए कुछ कट ऑफ डेट बना दी गई। जो भी 1 जनवरी 1966 के पहले आया था वो ऑटोमेटिकली सिटीज़न माना जाएगा। वैसे देखो पूरे भारत के अंदर ये डेट कट ऑफ डेट क्या थी, ये 48 की डेट थी, यानी जब भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो केवल जो 48 तक आए थे भारत में वही नागरिक माने जाएंगे, सभी नहीं माने जाएंगे। लेकिन ये असम के लिए डेट एक्सटेंड करके 1966 कर दी गई।
फिर छियासठ और इकहत्तर के बीच में जो आया है उसे नागरिकता मिल जाएगी, लेकिन दस साल तक वो वोट नहीं डाल सकता। और इकहत्तर के बाद अगर कोई आया है तो उसे नागरिकता नहीं दी जाएगी। तो ये डेट्स तय कर दी गई और अब बाकी के सभी लोगों को बोला गया कि आप एनआरसी में अपना नाम लगाओ, लिखवाओ। लेकिन ये एनआरसी की प्रक्रिया होते होते तीस से भी ज़्यादा साल लग गए और 2018 में जाकर एनआरसी का ड्राफ्ट पब्लिश हुआ था। सरकार ने 85 में एक अमेंडमेंट लाया जिससे कि ये 61 और 71 के बीच में, 66 और 71 के बीच में जो भी भारत आए हैं उन्हें नागरिकता का अधिकार दिया जा सके, इसके लिए एक अमेंडमेंट लाया गया। तो ये अमेंडमेंट लाने के बाद और एनआरसी बनने के बाद भी अभी भी ये समस्या जस की तस है। तो इस एनआरसी के मुद्दे ने और इमिग्रेशन के मुद्दे ने, बांग्लादेशियों के असम में रहने के मुद्दे ने असम में बहुत प्रॉब्लम्स करी हैं शुरुआत से। तो कई ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जिन्होंने कहा कि असम पूरी तरह से एक आज़ाद देश बन जाना चाहिए। उनमें सबसे प्रमुख है United Liberation Front of Assam, ठीक है, उल्फा। उल्फा 79 में एस्टैब्लिश हुआ था और इसके दो लक्ष्य हैं कि असम की आज़ादी और दूसरा असम में एक सोशलिस्ट गवर्नमेंट बनना, सोशलिस्ट गवर्नमेंट बनाना। उल्फा ने कई आतंकवादी हमले किए हैं, जैसे कि राजनेताओं को मारना, ट्रेन की पटरियाँ उखाड़ देना, ब्लास्ट कर देना। कई ट्रेन एक्सीडेंट्स हुए हैं उल्फा के ब्लास्ट के कारण। इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़, आर्मी और अन्य सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमले। और ऐसा माना जाता है कि उल्फा का एनएससीएन और नक्सलाइट्स के साथ बहुत अच्छा टाई अप है, बहुत अच्छी इनकी ट्यूनिंग है, तो जिससे ये एक दूसरे को हथियार सप्लाई करना या फिर कोई भी ऑपरेशनल मदद देनी है तो ये दे देते हैं। उल्फा के ज़्यादातर कैंप्स भूटान में चला करते थे, क्योंकि भूटान भी काफ़ी पहाड़ी इलाका है, जंगल है वहाँ पे, तो वहाँ की आर्मी ने भी इन्हें काफ़ी समय तक हटाया नहीं, टॉलरेट करते गए। लेकिन फाइनली 2003 में भारत सरकार के दबाव में आकर भूटान की आर्मी ने भारत भारतीय आर्मी के साथ मिलकर एक कैंपेन चलाया और 2003 में भूटान से उल्फा का पूरा सफाया कर दिया और उसमें कई सौ उल्फा के कैडर्स मारे गए, कई अरेस्ट भी हुए और इससे उल्फा की कैपेबिलिटी काफ़ी कम हो गई। तो उल्फा जो है, अब 2000 की बात कर रहा हूँ मैं, सन 2000 की, तो ये 2003 की बात है जब ये भूटान में ऑपरेशन चलाया गया। उसके बाद भी उल्फा पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ है, हालांकि काफ़ी नुकसान हुआ, लेकिन अभी भी उल्फा जो है वो कुछ ना कुछ हिंसक घटनाएं करता रहता है। 2005 से लेकर 2015 के बीच में भी उल्फा ने काफ़ी हिंसक घटनाएं करी हैं। लेकिन अब एक चेंज आया था 2008 में, उल्फा के कुछ नेता जो हैं वो भारत सरकार से बातचीत को तैयार हो गए, यानी उन्होंने ये डिमांड छोड़ दी कि हम आज़ाद देश चाहते हैं, क्योंकि भारत सरकार कभी भी इन ऐसे किसी संगठन से बात ही नहीं करेगी जो अपनी आज़ाद देश की बात करता हो। हाँ, स्वायत्तता की बात अलग है, कुछ स्पेशल रूल्स, स्पेशल नियम कायदे लाने तो बात अलग है। तो अरविंद राजखोवा एक बहुत बड़े नेता हैं, उल्फा के थे, उनके साथ बातचीत शुरू कर दी गई। लेकिन उल्फा के सबसे सीनियर मोस्ट लीडर और हार्ड लाइन लीडर्स में से एक परेश बरुआ, जिनका हाथ माना जाता था, जिस व्यक्ति का हाथ माना जाता था सारी हिंसा के पीछे, इस व्यक्ति ने बातचीत से मना कर दिया और उल्फा को दो हिस्सों में बांट दिया। तो परेश बरुआ ने अपनी उल्फा इंडिपेंडेंट अलग बना दी और कहा कि मेरा अरविंद राजखोवा और अन्य नेताओं से कोई लेना देना नहीं है जो असम को धोखा देकर दिल्ली से बातचीत कर रहे हैं। तो अब परेश बरुआ जो है वो अभी भी, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अरेस्ट नहीं हुआ है। परेश बरुआ कहते हैं कि म्यांमार के जंगलों में कहीं रह रहा है और अभी जो हिंसक घटनाएं छुटपुट होती रहती हैं वो ये परेश बरुआ वाला जो फैक्शन है उल्फा आई, ये करवाता रहता है। और उल्फा का भी बांग्लादेश में और म्यांमार में काफ़ी इन्वॉल्वमेंट है, वहाँ पे उनके बेस हैं, वहाँ से ही वो ऑपरेट करते हैं इनके लीडर्स जो हैं। तो बोडोलैंड ये वो एरिया है जो एनडीएफबी नाम का एक संगठन अलग से देश मांग रहा है। सबसे पहले ये समझिए बोडो कौन है और बोडोलैंड क्या है। यहाँ पे ब्रह्मपुत्र नदी बहती है। ये जो आपको अप्रॉक्सीमेटली लाइन दिख रही है ये ब्रह्मपुत्र नदी है असम में, और इसमें जो ग्रीन कलर में आपको ये चार डिस्ट्रिक्ट दिख रहे हैं ये कहलाए जाते हैं बोडोलैंड, जिसमें कोकराझार, चिरांग, बक्सा और उदलगुरी डिस्ट्रिक्ट्स हैं असम के। अब इन्हें नब्बे के दशक में सरकार ने ऑटोनॉमी दे दी थी और ऑटोनॉमस काउंसिल बना दी थी, वैसे ही जैसे कार्बी आंगलोंग, दीमा हसाओ और इन डिस्ट्रिक्ट्स में है। तो ये जो चार डिस्ट्रिक्ट हैं ये मेजरली बोडोलैंड माने जाते हैं क्योंकि यहाँ पे बोडो जनजाति के लोग रहते हैं। बोडो जो है ये आसाम के दस प्रतिशत हैं ओवरऑल, पूरे आसाम के दस प्रतिशत आबादी में बोडो हैं और यहाँ पे उनका कॉन्सेंट्रेशन सबसे ज़्यादा है। इन चार ज़िलों में बोडोज़ की आबादी लगभग अड़तालीस से पचास प्रतिशत के आसपास है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे भी इनकी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी है, और ये सबसे बड़ा इशू है। बोडोलैंड में सबसे बड़ी दिक्कत ही यही है कि लगभग पचास प्रतिशत है लेकिन पचास से ऊपर नहीं है, मतलब पचास प्रतिशत दूसरे लोग भी यहाँ पे रहते हैं, केवल बोडो नहीं रहते। अब बोडो जो है वहाँ पे कुछ संगठन ऐसे हैं जो कहते हैं कि हमें तो ये पूरा जो उत्तरी ब्रह्मपुत्र का जो रीजन है, ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर में, ये पूरा बोडोलैंड चाहिए। तो पूरा तो नहीं, लेकिन सरकार ने चार ज़िलों को तो बोडोलैंड में ऑटोनॉमी दे दी थी, ऑटोनॉमस काउंसिल बना दी है, लेकिन अभी भी वहाँ क्लैशेस जारी हैं। तो इस इशू को देखते हैं। तो बोडोज प्लेन्स के, यानी जो मैदानी इलाका है, उसकी सबसे बड़ी ट्राइब है और इन्होंने उन्नीस सौ अस्सी के दशक में आर्म्ड स्ट्रगल शुरू किया, यानी हथियार उठाए सरकार के खिलाफ कि हमें बोडोलैंड दिया जाए। और इस स्ट्रगल में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हुई कि दूसरे जो जनजाति के लोग हैं उनके खिलाफ हिंसा होनी शुरू हुई। बोडोज ने जो वहाँ पे दूसरे मुस्लिम रहते हैं, मुस्लिम्स के खिलाफ हिंसा करनी, मेनली क्लैश जो है वहाँ पे बोडोज और मुस्लिम्स के बीच में है। तो मुस्लिम्स और बोडोज के बीच में ये एथनिक, जो एथनिक क्लेंजिंग का ये सिलसिला है ये शुरू हुआ और इसके कारण लगभग तीस सालों में कई हिंसक झड़पें हो चुकी है। सरकार ने नब्बे के दशक में इनकी मांग मानते हुए बोडोलैंड ऑटोनॉमस काउंसिल इन्हें दे दी। नाइन्टी थ्री में अकॉर्ड साइन हुआ, समझौता साइन हुआ सरकार के साथ, भारत सरकार के साथ, जिसमें बोडोलैंड ऑटोनॉमस काउंसिल बनाई गई। और इसके बावजूद अभी भी कुछ संगठन ऐसे हैं जो कहते हैं कि हमें बोडोलैंड अलग देश चाहिए। अब नॉर्थ ईस्ट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि कोई गुट कुछ कहता है, दूसरा गुट कुछ और कहता है। तो यहाँ पर भी एनडीएफबी में कुछ ऐसे फैक्शंस हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि बोडोलैंड एक अलग देश होना चाहिए, कुछ इस बात से खुश हैं कि ऑटोनॉमी मिल गई है और कुछ चाहते हैं कि बोडोलैंड एक अलग राज्य का दर्जा हासिल कर जाए। तो अलग-अलग तरह की डिमांड्स हैं और यही सारी प्रॉब्लम कर देती है सरकार को इसे सॉल्व करने में। दो हज़ार तीन में बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल एक और अकॉर्ड साइन किया गया और लगभग पंद्रह साल से जो ये बोडो आंदोलन चल रहा था इसे समाप्त करने की कोशिश करी गई। इसमें सरकार ने वादा किया कि बोडो भाषा, ज़मीन, जो सोशो कल्चरल राइट्स हैं और एथनिक आइडेंटिटी हैं, इसका बचाव किया जाएगा। इसकी रक्षा के लिए सरकार भरसक प्रयास करेगी या फिर कुछ अच्छे कदम उठाएगी। आप मुझे ये बताइए कि क्या बोडो भाषा भारत की कॉन्स्टिट्यूशनल रिकग्नाइज्ड लैंग्वेजेस बाईस भाषाएं जो हैं उनमें से एक है या नहीं, ये आपको मुझे बताना है। अगर नहीं पता तो जाके पॉलिटी का वो लेक्चर देखो जहाँ पे मैंने ये डिस्कस किया था लैंग्वेज वाला इशू। अब जब सरकार ने दो हज़ार तीन में बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल का गठन किया और ये वादा किया कि बोडो भाषा, बोडो कल्चर, इस सबको प्रोटेक्ट किया जाएगा, तो जो बंगाली स्पीकिंग मुस्लिम्स हैं जो इन एरिया में रहते हैं, इन चार डिस्ट्रिक्ट में, उन्होंने इसका ऑपोजिशन किया। उन्होंने कहा कि हमारा क्या होगा, हमारी भाषा भी तो है। अब यहाँ पे दिक्कत ये है कि जो भी मुस्लिम्स रहते हैं उनमें से कुछ तो असम के ओरिजिनल निवासी हैं और कुछ कुछ क्या ज़्यादातर बांग्लादेश से आए हैं माइग्रेट करके। तो जब साठ और सत्तर के दशक में बांग्लादेश से कंटिन्यूस माइग्रेशन हो रहा था तो इस एरिया में काफ़ी लोग सेटल हो गए, यानी जो ब्रह्मपुत्र का उत्तरी वाला छोर है, उत्तरी छोर पे कई लोग सेटल हो गए और यहाँ पे खेती करनी शुरू कर दी। और बंगाली मुस्लिम्स को खेती करनी काफ़ी अच्छी आती थी, तो इन्होंने काफ़ी एरियाज़ में खेती करनी शुरू करी और धीरे धीरे यहाँ पे आकर ये बसते गए और इनकी जनसंख्या बढ़ती गई। और इसीलिए अस्सी और नब्बे के दशक में ये क्लैश होना शुरू हुआ, जब बोडोज़ को लगा कि हम यहाँ पे माइनॉरिटी होते जा रहे हैं या फिर हमारा मेजॉरिटी स्टेटस खतरे में है। तो अब जो मेन झगड़ा है वो बंगाली मुस्लिम्स के बीच में है, यानी बंगाली स्पीकिंग, याद रखना ये बांग्लादेश के नहीं है, ये बंगाली भाषा बोलते हैं। तो बंगाली भाषा आसाम में पहले से भी कई लोग बोलते हैं, जब बांग्लादेश बना नहीं था उन्नीस सौ इकहत्तर में, उसके पहले से। लेकिन बोडोज़ का कहना है कि ये ज़्यादातर सब इलीगल, इलीगली आके रह रहे हैं और इन्हें यहाँ से हटाया जाए, ये डिमांड है। और इसीलिए पूरा एनआरसी का इशू भी इसी से मोटे तौर पर जुड़ा हुआ है। तो नॉन बोडोज़ ने कहा है, अब नॉन बोडोज़ में मुस्लिम्स भी हैं और दूसरी जनजातियाँ भी हैं, ठीक है, जो आसाम की दूसरी जनजातियाँ हैं वो भी हैं, लेकिन उनमें भी सबसे बड़ा ग्रुप है मुस्लिम्स। तो नॉन बोडोज़ ने कहा है कि जो बोडो आंदोलन है उसने दूसरों के खिलाफ हथियार उठाया है, कई हत्याएं हुई है, धमकियां दी गई, असॉल्ट हुए, गाँव गाँव को खाली कराया गया है, आ, कई बार मारपीट करी गई है, एक्सटॉर्शन किया जाता है, जो नॉन बोडोज़ हैं उनसे हफ्ता वसूली की जाती है इन संगठनों द्वारा। तो ये लगातार क्लैशेस चलते रहते हैं। दो हज़ार बारह जुलाई में भी एक बहुत बड़ा क्लैश हुआ था बोडोज़ और मुस्लिम्स के बीच में, और इसमें कई लोगों की जान गई थी, सौ से ज़्यादा लोग मारे गए थे और चार लाख लोग अपने घर से विस्थापित हुए थे। आप समझिए चार लाख लोगों को इन एरियाज़ में अपना घर छोड़ना पड़ा था। मेनली जो मुस्लिम्स हैं उन्हें अपना घर छोड़ना पड़ा था हिंसा के डर के कारण कि हमारी जान को खतरा है, इसलिए वो जाके कैंप्स में रहे थे कुछ हफ्तों के लिए। अब ये दो हज़ार बारह वाला जो क्लैश है ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसने एक अलग ही रूप धारण कर लिया। ये पहला ऐसा क्लैश था जिसमें सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया गया। अगर आप लोगों को याद हो दो हज़ार बारह में अगर आप लोगों ने न्यूज़ देखी हो आप में से किसी ने, तो उस समय ये न्यूज़ आई थी कि दक्षिण भारत से अचानक से असम के लोग नौकरियां छोड़ छोड़ के फिर से अपने घर जाने लगे थे। कारण ये था कि अफवाहें उड़ाई गई दक्षिण भारत में, बेंगलुरु में बहुत सारे आसामीज लोग काम करते हैं, पढ़ाई करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, वर्किंग पीपल हैं। तो केरल, बेंगलुरु, कर्नाटक के अन्य हिस्से, वहाँ पर एक अफवाह उड़ाई गई कि क्योंकि बोडोज असम में मुस्लिम्स को मार रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर यानी दक्षिण भारत में जो मुस्लिम हैं वो असम्स को, असामी लोगों को आ, उनके खिलाफ हिंसा अपनाएंगे या फिर उनके खिलाफ हिंसा करी जाएगी। इस तरह की अफवाह उड़ने के कारण रातों रात हज़ारों आसामीज़ वर्कर्स बेंगलुरु में अपनी जॉब छोड़कर, अपने कॉलेजेस छोड़कर घर रवाना हो गए थे। और ये एक सोशल मीडिया की अफवाह थी, ऐसा कोई किसी ग्रुप का प्लान नहीं था कि किसी ने ऑफिशियली धमकी दी हो, लेकिन सिर्फ एक सोशल मीडिया अफवाह के कारण लाखों लोग मोबिलाइज हो गए थे, लाखों लोगों को अपनी नौकरी और घर छोड़ना पड़ा था। तो ये जो असम में क्लैश हो रहे थे, इसका रैमिफिकेशन, इसका असर कहाँ पर हुआ? दक्षिण भारत में। इसीलिए internal security आपके लिए पढ़ना ज़रूरी है। अगर असम में कुछ होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो असम के केवल दो या चार ज़िलों में असर करेगा, वो देश भर में कहीं पे भी असर कर सकता है। 2018 में ऐसी सेम सिचुएशन गुजरात में भी हुई कि एक बच्ची के साथ रेप हुआ था, उसमें किसी यूपी के व्यक्ति को अरेस्ट किया गया जो वहाँ पे माइग्रेंट वर्कर था गुजरात में, और इसके खिलाफ एक अफवाह उड़ाई गई कि अब यूपी बिहार के लोगों को गुजरात में नहीं रहने दिया जाएगा, और रातों रात कई हज़ारों यूपी और बिहार के जो वर्कर्स हैं वो गुजरात छोड़कर अपने अपने घर जाने लगे। तो इस तरह की अफवाहें जब सोशल मीडिया के द्वारा उड़ती हैं या उठती हैं तो फिर यहाँ पर internal security को थ्रेट हो सकता है, क्योंकि जब हज़ारों लाखों लोगों का इन्वॉल्वमेंट है तो देश की सुरक्षा को खतरा है। आगे बढ़ते हैं। तो मैंने आपको बता ही दिया है कि बोडो बोडो प्रॉब्लम जो है वो मेन ये है कि जो एंशिएंट बोडो ट्राइब्स हैं वो कहती हैं कि हम तो सदियों से यहाँ पे बसे हुए हैं ब्रह्मपुत्र के उत्तरी हिस्से में, ब्रह्मपुत्र के उत्तरी छोर पे, और अभी जो ये पिछले तीस चालीस सालों में बंगाली स्पीकिंग इमिग्रेंट्स आए हैं ये आकर हमारी ज़मीनों पे बस गए हैं। बोडोज़ की अपनी अलग भाषा है और बोडोज़ का अपना अलग कल्चर है, लेकिन जो बंगाली मुस्लिम आए हैं इनकी एग्रीकल्चर स्किल अच्छी है, ये खेती बाड़ी में ज़्यादा निपुण हैं, तो इन्होंने खेती बाड़ी अच्छी करी और जो खेती अच्छी करता है तो देखो ज़मीन से फ़ायदा तो होगा ही, प्रॉफिट ज़्यादा होता है, तो इसीलिए इनके पास धीरे धीरे ज़मीनें आती गई और बोडो के लैंड जो है इन पे ये खेती करते गए, तो इसीलिए ये प्रॉब्लम पूरी उठकर खड़ी हुई है। बीटीसी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल जो भारत सरकार ने दी है उसे कई बार Bodoland territorial area district BTAD भी कहा जाता है। अब बीटीसी में 50 से 70% नॉन बोडो लोग हैं। बोडोस कहते हैं कि ये संख्या 50 से कम है, लेकिन जो नॉन बोडोस हैं वो कहते हैं कि हमारी जनसंख्या 50 से ऊपर है। यानी आप समझ रहे हैं दोनों ग्रुप अपने आप को मेजॉरिटी साबित करना चाहते हैं और ये प्रूव करना चाहते हैं कि या तो इसे रहने दिया जाए या हटा दिया जाए। बोडोस कहते हैं कि बोडो बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल बनना जायज़ है क्योंकि यहाँ पे पचास से ज़्यादा, पचास प्रतिशत से ज़्यादा लोग बोडो हैं, और नॉन बोडोस कहते हैं कि क्योंकि यहाँ पचास प्रतिशत से ज़्यादा नॉन बोडो हैं तो इसलिए इसे हटा दिया जाए।
और इनकी ये डिमांड है कि कम से कम बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल का जुरिस्डिक्शन उन गांवों से हटा दिया जाए जहां पे 50% से ज़्यादा बोडो नहीं है। तो अगर कहीं पे केवल 30% बोडो आबादी है किसी गांव में तो वो बीटीसी में शामिल ना किया जाए। फिलहाल बीटीएडी में 4 जिले हैं, कोकराझार, बक्सा, उदलगुरी और चिरांग। लगभग 35% असम का हिस्सा इस बीटीएडी में आता है। इस मैप में आप फिर से देख सकते हैं जो फर्स्ट स्लाइड में मैंने आपको दिखाया था। और बीटीएडी को सिक्स्थ शेड्यूल के अंडर बनाया गया है। आपको याद है फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल में कौन से ऑटोनॉमस एरियाज बनाए जाते हैं? फिफ्थ शेड्यूल बता दो आप मेरे को, फिफ्थ में कौन से राज्य थे और सिक्स्थ में कौन से थे? कुछ कुछ याद आया? ए एम एम टी करके मैंने एक एक्रोनिम बना के दिया था आपको, ए एम एम टी के नाम से याद रख लेना। तो वो ए एम एम टी किसका था, फिफ्थ का या सिक्स्थ का? बताओ आप, आपको याद करना है। तो बीटीसी में 3082 गांव हैं, 40 इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। आसाम सरकार 6 और रिप्रेजेंटेटिव अपनी तरफ से नॉमिनेट करती है और इन 40 में से जो 30 हैं वो ट्राइबल्स के लिए रिजर्व हैं। ट्राइबल्स यानी कि कौन हो गए? बोडो। तो ऑब्वियस सी बात है बीटीसी के अंदर दबदबा किसका रहेगा? 40 में से 30 तो बोडो हैं, 5 जो हैं वो नॉन ट्राइबल्स हैं और 5 जनरल कॉन्टेस्ट यानी कोई भी चुनाव लड़ सकता है। तो मेनली इस काउंसिल के अंदर ज़्यादातर जो हैं वो बोडोज ही हैं और उन्हीं का दबदबा रहेगा। बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट बनाने का एक सबसे बड़ा फॉल आउट या सबसे घातक परिणाम क्या हो सकता है? देश में ये आइडिया, ये मैसेज चला जाए कि अगर आपकी अलग एथनिसिटी है तो आप एक अलग गृह राज्य की मांग कर सकते हैं या फिर टेरिटोरियल होमलैंड मांग सकते हैं और सरकार आपकी सुनेगी। अभी तक देखो क्या हुआ था, जहाँ पे भी ऑटोनॉमस काउंसिल्स दी गई हैं वहाँ पे किसी एक ट्राइब के लिए नहीं दी गई हैं। ऑटोनॉमस काउंसिल इसलिए दी गई है क्योंकि वो पूरा इलाका या तो पिछड़ा हुआ है, जैसे लद्दाख, वहाँ पे अलग अलग जनजातियाँ हैं, एक्सेस बहुत मुश्किल है, रोड्स नहीं है, जोग्राफिकली बहुत टफ टेरेन है, ऐसे एरियाज़ में ऑटोनॉमस काउंसिल्स बनाई गई हैं। जैसे त्रिपुरा का एग्जाम्पल हमने देखा था या फिर हम लद्दाख देख सकते हैं। बोडोलैंड पहली टेरिटोरियल काउंसिल थी जो केवल एक जनजाति के पीछे पूरी पूरी टेरिटोरियल काउंसिल सरकार ने दे दी। इससे अब यह आइडिया गया है समाज में कि कल को महाराष्ट्र में अगर कोई भी कम्युनिटी बोलती है कि हमारे लिए एक अलग ऑटोनॉमस काउंसिल दी जाए तो वो भी सरकार को देनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे बोडोलैंड बना के दे दिया है। तो ये बीटीसी जो है एक एथनिक ओरिएंटेड काउंसिल है और इसने सिक्योरिटी नहीं दी। देखो अगर बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल बनने के बाद झड़प बंद हो जाती या फिर वहाँ पे शांति हो जाती तो फिर भी इसे सक्सेसफुल माना जा सकता था। लेकिन आज की तारीख में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो बीटीसी पूरी तरह से एक फेलियर है, क्योंकि बीटीसी बनने के 15-16 साल बाद भी आज भी उस एरिया में हिंसा जारी है, आज भी नॉन बोडोज को मारा जा रहा है। तो ये बीटीसी एक तरह से पूरा पूरा फेलियर है क्योंकि वो अन्य लोगों को सिक्योरिटी नहीं दिला पाया है। ये वही बात हो गई कि जब भारत आज़ाद हो रहा था तो कई लोगों ने कहा कि भारत को एक हिंदू राज्य बनाया जाए। अगर भारत हिंदू राज्य बन जाता और साथ साथ में यहाँ पे माइनॉरिटीज़ भी अच्छे से रह लेती, यानी माइनॉरिटीज़ को पूरा प्रोटेक्शन मिलता, तो भारत सक्सेसफुल होता। लेकिन आपको लगता है कि ये पॉसिबल था या नहीं? देखो सबके अपने अपने अलग विचार हो सकते हैं, अलग थिंकिंग हो सकती है, उसमें हमें डिबेट नहीं करना है। लेकिन ये कुछ कुछ उसी तरह की बात है कि कुछ लोग ये मानते हैं, जैसे कांग्रेस पार्टी का ये मानना था कि भारत एक सेक्युलर देश होना चाहिए, ना कि हिंदू राज्य। हिंदू महासभा का कहना था भारत हिंदू राज्य होना चाहिए। अगर कांग्रेस कहती है कि अगर भारत हिंदू राज्य बन जाता है तो माइनॉरिटीज़ का क्या होगा? केवल मुस्लिम माइनॉरिटी नहीं, देश में अन्य माइनॉरिटीज़ भी हैं, अन्य धर्मों के, बहुत सारे धर्मों के माइनॉरिटीज़ हैं। तो इसीलिए सेक्युलरिज्म होना बहुत ज़रूरी था। और यहाँ पे ये एक ऐसा एग्जाम्पल है कि देखते हैं कि मेजॉरिटी को अगर रूल दे दिया जाए तो माइनॉरिटीज़ को सिक्योरिटी मिलेगी या नहीं, तो यहाँ पे ये प्रूव करता है कि सिक्योरिटी नहीं मिली है। फिर एक एक संगठन है NDFB, National Democratic Front of Bodoland. काफ़ी आश्चर्य की बात है, आप देखिए जहाँ पर भी जो भी संगठन है जो हिंसा का उपयोग करते हैं वही अपने नाम में डेमोक्रेटिक और नेशनल और इस तरह के शब्द लेकर आते हैं। कभी भी आप देख लेना दुनिया के किसी भी कोने में जो सबसे हिंसक संगठन होंगे वही अपने नाम में नेशनल और डेमोक्रेटिक नाम के शब्द जोड़ेंगे। तो एनडीएफबी वो संगठन है जिसने हथियार उठा रखे हैं सरकार के खिलाफ एक अलग देश बनाने के लिए, बोडोलैंड नाम का, और सरकार ने इसे एक आतंकवादी संगठन घोषित कर रखा है। 1998 में इसकी स्थापना हुई थी और एनडीएफबी कहता है कि हम सभी बोडो लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं, और इनका मेन मुद्दा ये है कि ये वाला एरिया अंडर डेवलप्ड है <clears throat> और यहाँ पे बहुत सारे अप्रवासी आकर रह रहे हैं। इन दोनों को अगर हटा दिया जाए तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, और ये प्रॉब्लम भारत सरकार सॉल्व नहीं कर सकती, इसीलिए हमें भारत से अलग होना है, सिसीड फ्रॉम इंडिया, और हमें एक अलग बोडोलैंड देश की स्थापना करनी है। क्या ये भारत सरकार अलाउ कर सकती है? बिल्कुल नहीं। तो इस एनडीएफबी ने कई हिंसक घटनाएं करी हैं, कई नॉन बोडोज को टारगेट किया है, आर्मी के साथ कई झड़पें हुई है। 2005 में फाइनली इन्होंने एक सीज़ फायर एग्रीमेंट साइन कर दिया। भारत सरकार यही करती है, नॉर्थ ईस्ट में सबके साथ सीज़ फायर एग्रीमेंट साइन करती है, फिर कहती है कि आओ बातचीत करें। तो एनडीएफबी में भी कुछ लोग मान गए बातचीत के लिए, लेकिन एक संगठन है एनडीएफबी एस, जिसके नेता हैं आई के सोंगबीजीत। तो सोंगबीजीत के कारण इसे कहा जाता है एनडीएफबी एस। तो एनडीएफबी एस अभी भी हिंसा पे उतारू है और इसने बातचीत करने से मना कर दिया है। देखते हैं भविष्य में एनडीएफबी एस भी बातचीत की टेबल पर आता है या नहीं। अब आते हैं कार्बी आंगलोंग पे। कार्बी आंगलोंग जो है वो ये वाला डिस्ट्रिक्ट है, ये असम का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है कार्बी आंगलोंग, और इसकी लोकेशन ऐसी है, देखो एकदम सेंट्रल लोकेशन है इसकी, असम में भी और इधर से नागालैंड के भी नज़दीक है, मणिपुर के भी नज़दीक है, मिजोरम और त्रिपुरा से भी नज़दीक है। तो यहाँ पे मल्टीपल एथनिसिटीज़ के लोग रहते हैं। कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट में सबसे बड़ा जनजाति समूह तो है कार्बीज का। कार्बीज एक जनजाति समूह है, तो सबसे ज़्यादा कार्बी हैं, लेकिन कार्बी के साथ साथ नगा ट्राइब्स भी हैं, क्योंकि नागालैंड से बिल्कुल एडजॉइनिंग है, पहाड़ी इलाका है, तो कई सारी नगा ट्राइब्स हैं जिनमें सबसे मेन है रेंगमा नागा। उसके अलावा मिजो ट्राइब्स भी हैं, तो देखो रेंगमा नागा हो गए, फिर डिमसा हो गए। दिमसा जो है यहाँ पे इस एरिया में मिलते हैं मेनली दिम्स, तो दिमसा, रेंगमा, कुकी, कुकी कहाँ मिलते थे याद करो, नागालैंड में कुकी जनजाति। गारो, गारो कहाँ होते हैं, मेघालय में। फिर तीवा, खासीज, हमार, मीज़ो, मीज़ो कहाँ होते हैं, मिजोरम में। चकमा, चकमा वो हैं जो इस एरिया से आए थे, कहाँ से, चितगोंग हिल डिस्ट्रिक्ट से, चितगोंग हिल ट्राइब्स हैं, ये चकमाज यहाँ से मिजोरम में आए, फिर त्रिपुरा गए, भारत सरकार ने इन्हें अरुणाचल में सेटल किया। तो ये वाला इशू पूरा चकमा का है। तो कुछ चकमा यहाँ भी आकर सेटल हो गए। तो यहाँ पे मल्टीपल ट्राइब्स हैं, केवल एक नहीं है, और इसीलिए कार्बी आंगलोंग इस इतना पेचीदा है। तो वैसे कार्बी आंगलोंग देश के सबसे पिछड़े हुए डिस्ट्रिक्ट्स में से एक है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर का नाम है दीफू, और ये असम के उन 11 डिस्ट्रिक्ट में से है जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा backward region grant fund programme के तहत पैसे दिए जाते हैं कि आप डेवलपमेंट कीजिए, बहुत पिछड़े हुए इलाके हैं इसलिए। तो ये है कार्बी आंगलोंग का बेसिक आउटलाइन। अब कार्बी आंगलोंग में सबसे बड़ा ग्रुप क्या है? कार्बीज का। तो कार्बीज कहते हैं कि हमें अपना अलग राज्य चाहिए, अलग राज्य चाहिए असम से अलग, और इनमें दो डिस्ट्रिक्ट होने चाहिए, कार्बी आंगलोंग और दीमा हसाओ। और एक संगठन बना दिया गया Karbi Longri NC Hills Liberation Front, K L N L F. K L N L F पहले तो हिंसा पे उतारू था, लेकिन बाद में अब राज्य केंद्र और राज्य सरकार से बातचीत कर रहा है। लेकिन के एल एन एल एफ में भी कुछ हिस्सा ऐसा था जिसको बातचीत पसंद नहीं थी, और इसने अपनी अलग, इन लोगों ने अपनी अलग ऑर्गेनाइजेशन बना ली जिसका नाम है Karbi people's liberation tiger, K P L T. 2010 में ये स्प्लिट हुआ क्योंकि इन्हें पसंद नहीं था कि के एल एन एल एफ के जो नेता हैं वो सरकार से बातचीत कर रहे हैं, तो इन्होंने अपना अलग संगठन बना लिया और कहा कि हम बातचीत नहीं करेंगे। के पी एल टी जो है ये अभी भी कह रहा है कि हमें सेल्फ रूल्ड होमलैंड चाहिए, यानी कार्बी लोगों का खुद का एक स्टेट हो या फिर ऑटोनॉमस पूरा रीजन हो। ये डिमांड है के पी एल टी की। और के पी एल टी काफ़ी हिंसा पे उतारू है। के पी एल टी लगातार हिंसा करता रहता है अन्य जनजातियों के खिलाफ। तो ये वाले जितने भी दूसरे वाले जो जनजाति समूह हैं इनके खिलाफ के पी एल टी हिंसा का रास्ता अपनाता है, और इन्हीं में सबसे बड़ा गुट है रेंगमा नागा। अब जो नॉन कार्बीज हैं उनमें सबसे बड़ा जो जनजाति समूह है वो है रेंगमा नागा का। तो नागा आदिवासी हैं ये, तो इन्होंने अपना अलग संगठन बना लिया Rengma Naga hill protection force. Protection किससे? के पी एल टी से, क्योंकि के पी एल टी के अटैक्स बढ़ते जा रहे थे। तो 2012 में ये Rengma Naga hill protection force बन गया, क्योंकि कार्बी आंगलोंग में भी पहाड़ों में रहने वाले जो मेन ऑर्गन, जो मेन जनजाति समूह है वो है रेंगमा नागा। और 2013-14 में रेंगमा नागा हिल प्रोटेक्शन फोर्स और के पी एल टी के बीच में काफ़ी हिंसक झड़पें हुई थी, और इसके बाद ये मुद्दा काफ़ी न्यूज़ में भी रहा था उस समय। तो आपको यहाँ पे समझने के लिए पॉइंट ये है कि नॉर्थ ईस्ट में केवल एक संगठन एक अलग राज्य की डिमांड कर रहा है ऐसा नहीं है। अब कार्बी आंगलोंग ऑलरेडी एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट है, कार्बी आंगलोंग को ऑटोनॉमी मिली हुई है, ऑटोनॉमस काउंसिल वहाँ पे बनी हुई है, लेकिन इस ऑटोनॉमस काउंसिल के अंदर भी रेंगमा नागा कह रहे हैं कि हमें और ऑटोनॉमी दी जाए, क्योंकि यहाँ तो कार्बीज डोमिनेट कर रहे हैं, तो हमें कार्बीज के अधीन नहीं रहना है, आप हमें अलग से अपना एरिया और दे दो ऑटोनॉमस इसी कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो एक तो है असम, असम के अंदर अब एक हो गया कार्बी आंगलोंग जो अलग राज्य की मांग कर रहा है, और इसके अंदर भी रेंगमा नागा अपना अलग ऑटोनॉमी डिमांड कर रहे हैं। तो ऑटोनॉमी पे ऑटोनॉमी अलग अलग लेवल्स पे डिमांड की जा रही है।
तो ये तो था कार्बी आंगलोंग और बोडोलैंड का इशू। अब मैं आता हूँ ओवरऑल नॉर्थ ईस्ट में, उत्तर पूर्व में इतनी insurgency क्यों है, क्या-क्या उसके कारण हैं, ये फैक्टर्स हम एक साथ लिस्ट आउट कर देते हैं। अगर अभी तक आपने सारे लेक्चर ध्यान से सुने तो आप ये खुद भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने पॉइंट आउट कर दिए हैं, लिस्ट, लिस्ट कर दिए हैं, जिससे आप आंसर में इन्हें तुरंत लिख सकें। पहला है एलियनेशन की भावना, यानी यहाँ से मेन लैंड का एक जुड़ाव नहीं हुआ है। जो भारत की मुख्य धारा है, भारत का कल्चर है, भारत के, अ, पॉपुलर कल्चर है, पॉपुलर, अ, इमेजरी है, उसके अंदर नॉर्थ ईस्ट इतना जुड़ नहीं पाया है। और यही रीज़न है कि ये जो भावना है अलग होने की, ये ट्राइबल पॉपुलेशन में घर कर गई है। इसके दो और कारण भी हैं। एक तो सरकार भी इतना ज़्यादा वहाँ पे पहुँच नहीं पाई है, सरकार की फैसिलिटीज़ पूरी नहीं है, सरकार का इतना कम्युनिकेशन नहीं है, तो वहाँ की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो अपने आप को अलग थलग महसूस करती है। दूसरी चीज़ है कि बॉर्डर की दूसरी तरफ म्यांमार में भी सेम इसी तरह की प्रॉब्लम्स हैं। म्यांमार के उत्तर, उत्तरी हिस्से में भी जैसा भारत के उत्तर पूर्व में है वैसा वहाँ भी अलग-अलग गुट हैं जो ऑटोनॉमी डिमांड कर रहे हैं, अलग राज्य डिमांड कर रहे हैं। और क्योंकि एथनिसिटी सेम है, जैसे नगा ग्रुप हैं, आपको याद होगा कौन सा वाला, अ, मैं बात कर रहा हूँ, इजाक मुइवा या फिर खापलांग ग्रुप, हम बात कर रहे हैं एनएससीएन खापलांग। तो अब एनएससीएन खापलांग जो अब जिस जो अभी भी हिंसा कर रहा है वो म्यांमार में अपने आप को, अपने कैडर्स को ट्रेन करता है, क्योंकि वहाँ भी नगाज हैं जो एनएससीएन को सपोर्ट करते हैं और वो भी अब म्यांमार से अपना अलग राज्य मांग रहे हैं। तो इसीलिए सिमिलर एथनिसिटी के कारण जो अपनत्व की भावना है वो कई बार दूसरे देश के लोगों के साथ ज़्यादा जुड़ी हुई होती है। जैसे पंजाब में भी यही चीज़ है, पंजाब में पाकिस्तान का पंजाब है, वहाँ पे भी लोग पंजाबी बोलते हैं, भारत के पंजाब में भी पंजाबी बोलते हैं, तो कल्चर मोर और लेस सिमिलर है, लेकिन देश अलग है। तो अब चाहे अपनत्व की भावना हो लेकिन फिर भी देश तो अलग ही रहेगा। फिर म्यांमार के साथ बॉर्डर काफ़ी पोरस है, क्योंकि पूरी तरह से जंगल और पहाड़ी इलाका है, डिफिकल्ट टेरेन है, तो उसे मैनेज करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। वहाँ पे फेंसिंग करी नहीं जा सकती, चप्पे चप्पे पर आर्मी जवान खड़े नहीं किए जा सकते। तो इसीलिए बॉर्डर पोरस होने के कारण आतंकवादी आराम से एक से दूसरे देश में मूव कर जाते हैं, हथियार मूव कर जाते हैं, ड्रग्स का मूवमेंट हो जाता है और उसे रोकना बहुत मुश्किल है। फिर डेमोग्राफिक पैटर्न बदल गया है असम और त्रिपुरा जैसे राज्यों में जब से बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स आए हैं साठ और सत्तर के दशक में, तो उसके कारण भी बहुत सारे इश्यूज़ हैं, जैसे चकमा आदिवासी वाला इशू आपको मैंने बताया, बोडोलैंड का इशू है, ये सारे डेमोग्राफिक चेंजेस के कारण हुए हैं। भारत के अन्य हिस्सों से डिस्कनेक्ट फील होता है और इसका डिस्कनेक्ट का बहुत बड़ा कारण है फिजिकल डिस्कनेक्ट। देखो, जब कोई व्यक्ति आपसे फिजिकली दूर होगा तो आप उसके साथ इतनी अपनत्व की भावना जोड़ ही नहीं पाओगे। नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट में अब तो फ्लाइट्स हो चुकी हैं, अब तो लगभग सारे स्टेट कैपिटल्स एयरपोर्ट से कनेक्टेड हैं। आज से तीस साल पहले अस्सी नब्बे के दशक तक जब एयर इंडिया के अलावा और कोई फ्लाइट नहीं होती थी, तो आपको अगर आइजॉल, कोहिमा, नॉर्थ ईस्ट के कैपिटल्स तक पहुंचना है तो दिल्ली से कम से कम चार दिन लगते थे। पहले आप ट्रेन पकड़ के गुवाहाटी जाओ, फिर आगे सिलचर तक ट्रेन कनेक्टिविटी है, उसके बाद आप बस पकड़ो, दो दिन बस में लगेंगे इन कैपिटल्स तक पहुंचने में, तो कम से कम चार पाँच दिन का रास्ता था। तो जब कैपिटल पहुंचने में इतना समय लग जाता है तो आप खुद ही सोचो कि स्कीम्स कितनी लेट पहुंचेंगी, ऑफिसर्स कितना लेट पहुंचेगा, ब्यूरोक्रेसी में हर चीज़ डिले होगी। तो ये जो फिजिकल डिस्टेंट, डिस्टेंस है, ये डिस्कनेक्ट है, ये बहुत दूरियां बना देता है। और इसे सुधारने के लिए भारत सरकार ने बीड़ा उठाया है कि जितने भी देश के कैपिटल्स हैं सबको ट्रेन से जोड़ा जाएगा। इसी क्रम में बस नॉर्थ ईस्ट और कश्मीर, हिमाचल ये वाले कैपिटल्स बचे थे, इन्हें अब जोड़ा जा रहा है। तो इसीलिए ट्रेन कनेक्टिविटीज़ बनाई जा रही हैं कश्मीर में भी, नॉर्थ ईस्ट में भी। जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो आप एक होमवर्क करिए, जिस दिन आप ये वीडियो देखें, लेक्चर देखें, आप एक बार सर्च करिए कि क्या कोहिमा तक रेल लाइन बन चुकी है या नहीं। बन रही है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो अभी बन रही है, बनी नहीं है। आप जब ये वीडियो देखें तो आपको पता होना चाहिए कि कनेक्टिविटी कहाँ तक है। तो ईटानगर, कोहिमा और आइजॉल, उसके अलावा दीमापुर, देखो नागालैंड में कहाँ तक ट्रेन है, दीमापुर तक, तो दीमापुर एक बड़ा स्टेशन है, दीमापुर तक है, लेकिन कहाँ तक ले जाने की कोशिश है, कोहिमा तक, और इम्फाल तक भी ट्रेन का काम चल रहा है। तो आपको ये पता करना है कि कहाँ कहाँ तक ट्रेन पहुँच चुकी हैं, किन कैपिटल्स तक, ये आपका होमवर्क है। दूसरा है करप्शन, बहुत ज़्यादा करप्शन है रूलिंग एलीट में, भारत के हर राज्य में, हर सोसाइटी में है। इसके कारण, करप्शन के कारण डेवलपमेंट का प्रोसेस बहुत स्लो हो गया है। विजनरी लीडरशिप नहीं है। ट्राइबल कम्युनिटीज़ के अंदर एक ऐसी सोच रहती है कि मैं अपनी ट्राइब और अपने घर परिवार को ज़्यादा ऊपर लेकर जाऊं, बजाय पूरे स्टेट को या पूरे जो राज्य की ट्राइब्स हैं उनको। तो खानावला जैसी लीडरशिप जिन्होंने अपनी चीफ मिनिस्टरशिप की गद्दी छोड़ दी ताकि राज्य में शांति हो, इस तरह के लीडर्स वहाँ पे बहुत कम हुए हैं, जो हुए हैं बहुत ही कम संख्या में रहे हैं। तो विजनरी लीडरशिप की कमी है ट्राइबल कम्युनिटीज़ के अंदर। अगर कोई अच्छा नेता उभर कर आता है तो कई सारी दिक्कतें तो ऐसे ही सॉल्व हो जाएंगी सरकार से बातचीत के द्वारा। फिर डेवलपमेंट नहीं है सरकार के द्वारा, बेसिक एम्यूनिटीज़ नहीं है। नॉर्थ ईस्ट के कई शहरों में अभी भी पीने का पानी नहीं है, पाइप्ड वाटर नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी अब जाकर 2018 में जाकर इलेक्ट्रिसिटी पहुंची है वहाँ गाँव में। अभी भी कंप्लीट इलेक्ट्रिफिकेशन की बात सरकार तो कहती है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है कि अभी तक कंप्लीट इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं है रूरल एरियाज़ में। Easy availability of arms and ammunition. अब थाईलैंड का बॉर्डर बहुत नज़दीक है, थाईलैंड म्यांमार को क्रॉस करके तुरंत आ जाता है, और थाईलैंड में सबसे ज़्यादा इलीगल गन्स का प्रोडक्शन होता है थाईलैंड और चाइना दोनों में, तो वहाँ से हथियार स्मगल करना आसान है। पॉलिटिकल सपोर्ट है वेरियस फैक्शंस के द्वारा, तो जैसे कई म्यांमार के एरिया, म्यांमार का जो एरिया है वहाँ से इन्हें पॉलिटिकल सपोर्ट, पैसा मिल जाता है। चाइना के द्वारा भी इस नॉर्थ ईस्ट की insurgency को बढ़ावा दिया जाता है ताकि नॉर्थ ईस्ट कभी स्टेबल ना हो भारत का। और म्यांमार में भी इंस्टेबिलिटी है। देखो अगर म्यांमार पूरी तरह से स्टेबल होता, वहाँ पे एकदम सिक्योरिटी सिक्योरिटी सिचुएशन 100% होती, तो भारत में कोई भी घटना करके आतंकवादी म्यांमार नहीं भाग सकते थे। अभी क्या होता है, हिंसक घटना को अंजाम दिया जाता है मणिपुर में और आतंकवादी भागकर म्यांमार में छुप जाते हैं। और सेम उल्टा इसका म्यांमार में होता है, क्योंकि वहाँ पे भी यही प्रॉब्लम है insurgency की म्यांमार सरकार के खिलाफ, तो वहाँ पे घटना होती है और वो आके छुप जाते हैं भारत के जंगलों में। अगर म्यांमार की आर्मी का पूरा सपोर्ट हो या पूरी तरह से वहाँ शांति हो तो भी इस इसको काफ़ी जल्दी सॉल्व किया जा सकता था। हालांकि इसमें सुधार आ रहा है, जैसे भूटान और बांग्लादेश ने भारत को पूरा सपोर्ट दिया है, तो 2003 में भूटान ने एक ऑपरेशन चलाया और सारे जितने भी उल्फा के आतंकवादी हैं उन्हें भगा दिया भूटान से, उन्हें हटा दिया, फ्लश आउट कर दिया। बांग्लादेश ने भी सेम चीज़ें करी थी। तो बांग्लादेश और भूटान से सपोर्ट है, म्यांमार से अभी इतना फोर्थ कमिंग नहीं है सपोर्ट।
फिर कई पड़ोसी मुल्क हैं जहाँ पे इंसर्जेंट ग्रुप्स शेल्टर ले लेते हैं ट्रेनिंग के लिए। तो नगा ग्रुप जो है और आसाम बेस्ड ग्रुप हैं, ये म्यांमार से ऑपरेट करते हैं। मेघालय और जो त्रिपुरा के ग्रुप्स हैं वो बांग्लादेश में अपने कैंप लगा लेते हैं। नेपाल एक नया डेस्टिनेशन उभर रहा है ट्रांजिट के तौर पर। जो काठमांडू एयरपोर्ट है वो ट्रांजिट का काम करता है अन्य देशों में जाने के लिए। तो यहाँ से बाय रोड आतंकवादी पहुँच जाते हैं नेपाल। नेपाल से काठमांडू एयरपोर्ट पे इतनी सिक्योरिटी नहीं है, स्क्रूटनी नहीं है, वहाँ से फ्लाइट्स करके अन्य देशों में पहुँच जाते हैं, खास करके चाइना। भूटान को भी आसाम बेस्ड अंडरग्राउंड ग्रुप्स जैसे उल्फा और एनडीएफ भी यूज़ करते हैं, लेकिन भूटान आर्मी का अब काफ़ी सपोर्ट है तो भूटान की आर्मी ने इन्हें बाहर खदेड़ दिया था। और ऐसा इनपुट मिलता रहता है इंटेलिजेंस को कि चाइनीज़ आर्मी का भी मॉरल सपोर्ट इन्हें है और चाइनीज़ आर्मी भी इन्हें हथियार सप्लाई करने में हथियार सप्लाई नहीं करती डायरेक्टली, लेकिन हाँ कुछ हेल्प मुहैया करवा देती है इंसर्जेंट ग्रुप्स को। तो क्योंकि मेनली जो भी हथियार आते हैं सारे चाइना या थाईलैंड से आते हैं और वो भी स्मगल होते हैं तो चाइना के रास्ते से ही होते हैं। फिर दूसरा जो लोकल एक्सटॉर्शन और लोकल ड्रग स्मगलिंग का जो बिजनेस है, ये इन ग्रुप्स को बहुत पैसा देता है। तो जब तक पैसा आता रहेगा तब तक ये फलते फूलते रहेंगे। तो इसीलिए ड्रग स्मगलिंग और एक्सटॉर्शन रैकेट पे लगाम कसनी बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप किसी का भी पैसा रोक दो, अगर आप किसी का भी जो सोर्स ऑफ फंडिंग है उसे रोक देते हो, तो फिर आप उस ग्रुप को या फिर उस व्यक्ति को रोक सकते हो आसानी से। तो अब देखते हैं गवर्नमेंट का क्या रिस्पॉन्स रहा है इस नॉर्थ ईस्ट एक्सट्रीमिज्म के खिलाफ। भारत सरकार की स्ट्रैटेजी कॉम्पोजिट रही है, मिली जुली स्ट्रैटेजी रही है। पहला, बातचीत के लिए बुलाया जाए सबको, पीस टॉक्स करें, लेकिन एक ही शर्त होती है, हिंसा छोड़ोगे तो बातचीत होगी। भारत सरकार हमेशा यही कहती है। तो भारत सरकार ने लगभग सभी संगठनों से सीज फायर या फिर सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन साइन कर रखा है, और जितने भी इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं बड़े बड़े सत्रह अठारह, इन सबके साथ ये साइन हुआ हुआ है और सबके साथ बातचीत चल रही है। और सरकार ने लगातार ये बात कही है कि हम हर किसी के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन भारत के संविधान के अंदर, भारत के संवैधानिक दायरे से बाहर जाकर हम बातचीत नहीं कर सकते। इसका क्या मतलब है? आप बोलो कि बोडोलैंड राज्य बनाना है, ठीक है, भारत सरकार सुनेगी, बात करेगी। आप बोलो कि बोडोलैंड अलग देश बनाना है, बिल्कुल नहीं हो सकता। भारत के संविधान में क्या ये कहीं प्रावधान है? क्या कहीं आर्टिकल वन टू में लिखा हुआ है कि आप अलग देश बना सकते हो? जी नहीं, केवल अलग राज्य बनाने की बात कही गई है। तो इसीलिए हम संविधान के दायरे के अंदर रह के बात कर सकते हैं, ऑटोनॉमी की बात कर सकते हैं, ऑटोनॉमस काउंसिल्स बनाने की बात कर सकते हैं, नया राज्य बनाने की बात कर सकते हैं, लेकिन अलग देश की बात नहीं की जा सकती। इसीलिए एन एस सी एन के से अभी तक बातचीत नहीं हो रही है, N S C N I M से हो रही है, क्योंकि I am ने अपनी वो डिमांड छोड़ दी है कि हम नागालैंड को अलग देश बनाना चाहते हैं। एन एस सी एन के अभी भी कहता है कि नागालैंड को हमें अलग देश बनाना है। फिर भारत सरकार के बेसिक गाइडिंग प्रिंसिपल्स क्या हैं इन बातचीत में या फिर इस पूरे insurgency मैटर को सॉल्व करने के लिए? तो सबसे पहला, special scheme law of development के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा दिया जाए, प्रपोर्शनेट यूज़ ऑफ फोर्स, यानी आर्मी को एक ब्लंट हथियार की तरह, एक हथौड़े की तरह इस्तेमाल नहीं करके एक सर्जिकल नाइफ की तरह इस्तेमाल किया जाए, जहाँ पे ज़रूरत है केवल वहाँ पे आर्मी का इस्तेमाल हो। Dialogue and negotiation, structural changes कि पॉलिटिकल ऑटोनॉमी दी जाए, जितनी हो सके उतनी ऑटोनॉमस काउंसिल दो। तो आप उत्तर पूर्व में देखेंगे ऑटोनॉमस काउंसिल्स बहुत सारी हैं, तो ऑटोनॉमस काउंसिल देने से एक बार लोगों को लगता है कि हाँ सत्ता हमारे हाथ में है, और इसीलिए लोकल कंट्रोल बढ़ता है, और इससे एक ये भावना आती है लोकल लोगों में कि हाँ हमारा कंट्रोल हम खुद देख रहे हैं, ना कि भारत सरकार। डिसेंट्रलाइजेशन किया जाए, जितना हो सके उतना पावर राज्य सरकारों को या फिर इन ऑटोनॉमस काउंसिल को दिया जाए, और प्रोटेक्शन ऑफ ट्राइबल राइट्स। फिर रेल और रोड कनेक्टिविटी को बढ़ाया जाए, तो इस पे काम चल रहा है। अभी तो हालत ये है, देखो रोड कनेक्टिविटी की मैं क्या बात कहूँ आपसे, इम्फाल और कोहिमा को जो रोड कनेक्ट करती है, जो दो स्टेट कैपिटल्स को रोड कनेक्ट करती है, वो पूरी तरह से पेव्ड तक नहीं है, यानी उस पर टारमैक भी नहीं है, वो आधे से ज़्यादा रोड कच्ची है और वो नेशनल हाईवे है। त्रिपुरा को जो रोड कनेक्ट करती है पूरे भारत से, एन एच फोर्टी फोर, जिसका नाम अब बदलकर, नंबर बदलकर एन एच एट हो चुका है नई नंबरिंग सिस्टम के अनुसार, ठीक है। तो आप कोशिश करो दोनों ध्यान रखो, अभी बहुत सारा कंफ्यूजन है हाईवे नंबरिंग को लेकर, लेकिन जो नई नंबरिंग सिस्टम है उसमें उसका नंबर है एट। तो वो जो एन एच फोर्टी फोर है, एन एच एट है, वो इतनी ख़राब हालत में है कि हर साल मानसून में वहाँ पे चार चार फीट कीचड़ भर जाता है, पाँच पाँच फीट कीचड़, और उस कीचड़ में ट्रक्स जा ही नहीं पाते। तो त्रिपुरा एक महीने लगभग पूरा कट ऑफ हो जाता है मानसून में, जब तक वो रोड सही नहीं हो जाती। इस तरह की हालत है। अब कोई भी राशन, मेडिसिन्स, कुछ भी भारत की तरफ से सप्लाई नहीं होती, तो हमें बांग्लादेश की मदद लेनी पड़ती है कि बांग्लादेश साइड से त्रिपुरा में सामान पहुंचाया जाता है इमरजेंसी का। तो इस तरह की हालत है अभी भी स्टेट कैपिटल्स की आज़ादी के सत्तर साल बाद। तो ये जब तक स्थिति नहीं सुधरेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं सुधरेगा, तब तक डेवलपमेंट का नेक्स्ट फेज शुरू नहीं हो सकता। फिर सरकार ने एक्ट ईस्ट पॉलिसी लाई है, पहले उसका नाम लुक ईस्ट था, अब एक्ट ईस्ट है। तो North-east India को एक जंपिंग बोर्ड की तरह देखा जा रहा है साउथ ईस्ट एशिया के लिए। तो अगर साउथ ईस्ट एशिया से कनेक्टिविटी बढ़ानी है तो North-east India को डेवलप करना पड़ेगा। फिर बिजनेस समिट्स लाई जा रही हैं इन्वेस्टमेंट लाने के लिए, तो ये हर राज्य सरकार का फेवरेट काम होता है। इन्वेस्टमेंट समिट ऑर्गेनाइज करो, बाहर से लोग आएंगे, हज़ारों करोड़ प्रॉमिस करके जाएंगे, धरातल पे कितने करोड़ आते हैं उसे देखने में समय लगता है, लेकिन हाँ एक बार को प्रॉमिस तो हो जाते हैं हज़ारों करोड़। तो इस तरह की समिट्स North-east में भी अब शुरू हो रही हैं। खास करके जो आसाम सरकार है उसने भी एक अपनी बिजनेस समिट ऑर्गेनाइज करी थी, तो उसमें काफ़ी बड़े-बड़े कंपनीज़ ने प्रोजेक्ट्स अपने प्रॉमिस किए हैं आसाम में। फिर अलग-अलग एग्जीबिशंस हैं, सेमिनार्स हैं पूरे दुनिया के अंदर, पूरे देश में, जो North-east के कल्चर को, हैंडीक्राफ्ट्स को, वहाँ के आइटम्स को दिखाते हैं दुनिया को, टूरिज़्म को बढ़ावा देते हैं। तो और टूरिज़्म भी इसमें आप जोड़ सकते हो, ये भी एक बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी है। जितने ज़्यादा लोग इंडिया के North-east में घूमने जाएंगे उतना कनेक्ट बढ़ेगा, उतना अपनत्व की भावना बढ़ेगी और उतना मेन स्ट्रीम पॉपुलर कल्चर के अंदर North-east आना शुरू हो जाएगा। तो अब आप देखेंगे इस ओर काफ़ी कदम बढ़ रहे हैं। जैसे असम गवर्नमेंट ने एक बहुत ही प्यारा ऐड निकाला है, एडवर्टाइजमेंट निकाला है, जो आपको इंटरनेशनल वेबसाइट्स पे देखने को मिलेगा। एक वीडियो है, आप यूट्यूब पे भी देख सकते हैं। असम गवर्नमेंट का वीडियो वाकई काबिल तारीफ़ है, मतलब मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। असम, सिक्किम, इन सारे स्टेट्स ने इनिशिएटिव्स लिए हैं कि हम अच्छे अच्छे वीडियोस प्रोफेशनल लेवल के, आई थिंक प्रियंका चोपड़ा को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है असम टूरिज्म ने। तो इस तरह के इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिज्म को वहाँ पे बढ़ावा दिया जाए।
फिर उसके अलावा कुछ मेजर डेवलपमेंटल इनिशिएटिव्स हैं केंद्र सरकार द्वारा। तो 96 में तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किया कि जितना भी बजट आता है किसी भी डिपार्टमेंट का, उसमें से 10% बजट हर मिनिस्ट्री का नॉर्थ ईस्ट के ऊपर खर्च किया जाएगा। जितने भी, जैसे हेल्थ मिनिस्ट्री है या फिर पीडब्ल्यूडी है, सभी का 10% बजट north east India पे खर्च होगा। दूसरा इनिशिएटिव सरकार ने ये लिया कि non lapsable central pool of resources बना दिया गया है उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए उन्नीस सौ अंठानवे से। सेंट्रल पूल का मतलब है कि एक जगह केंद्र सरकार पैसा इकट्ठा करके रखती है कि ये नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट के लिए है, और वो वाला जो पैसा है वो नॉन लैप्सेबल है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लैप्सेबल का क्या मतलब होता है? जनरली ये होता है सरकारी, किसी भी सरकारी विभाग में कि अगर आपको सौ रुपये का बजट दिया गया है, सोचो आपको किसी एक पर्टिकुलर ईयर के लिए पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट को सौ करोड़ दिए गए कि सौ करोड़ रुपए रखो और ये आपको सड़कें बनानी है सौ करोड़ में। उस सौ करोड़ में से अगर पीडब्ल्यूडी अस्सी करोड़ की सड़कें बना देता है तो बाकी के बीस करोड़ रुपए पीडब्ल्यूडी के पास नहीं पड़े रहेंगे अगले साल के लिए। वो बीस करोड़ रुपए फिर से केंद्र सरकार के मेन बजट में चले जाएंगे, वहाँ से फिर से रीएलोकेट होंगे। तो या तो आप अपने सौ, सौ करोड़ पूरे खर्च कर लो या फिर अस्सी करोड़ किए हैं तो वो बीस करोड़ फिर से देने पड़ेंगे। तो ये होता है लैप्सेबल बजट। लेकिन नॉन लैप्सेबल में अगर अस्सी करोड़ भी खर्च हुए हैं तो वो बीस करोड़ यहीं पे पड़े रहेंगे पीडब्ल्यूडी के पास। तो ये होता है इस सेंट्रल पूल में। तो अगर नॉर्थ ईस्ट के लिए सरकार ने दो सौ करोड़ दिए और खर्च हो पाए केवल पचास करोड़, तो बाकी के बचे डेढ़ सौ करोड़ भी अगले साल के लिए यहीं पे बचे रहेंगे। तो अगले साल अगर फिर से दो सौ करोड़ का बजट आता है तो टोटल पैसे खर्च करने के लिए हो जाएंगे साढ़े तीन सौ करोड़। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जनरली सरकार के सारे डिपार्टमेंट में जो भी बजट होता है वो लैप्स हो जाता है, इसीलिए सरकारी ऑफिसर्स जो हैं खर्चा करने पर या फिर बजट बनाने में लगे रहते हैं कि बजट को इस्तेमाल करना है पूरा। तो आप, आप भी अगर गवर्नमेंट सर्विस में जाएंगे तो आप भी समझेंगे इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ते हैं। Department of development of north east region D O N E R बनाया गया नॉर्थ ईस्ट रीजन के अलग से डेवलपमेंट के लिए, और 2004 में इसे पूरा मंत्रालय बना दिया गया है। तो अब ministry of north east region है, M O N E R. आपका होमवर्क है, पता करो इस वक्त इस मिनिस्ट्री का मिनिस्टर कौन है, इसमें कौन राज्य मंत्री है, कौन केंद्र मंत्री है, केंद्रीय मंत्री है। ये जो मिनिस्ट्री है मेनली इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए काम करती है या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए काम करती है उत्तर पूर्वी रीजन के लिए। तो ये इस मिनिस्ट्री का आप देख सकते हैं मेन फोकस है ये वाले उत्तर पूर्वी राज्य। फिर स्पेशल कैटेगरी स्टेटस ग्यारहवें प्लान से चेंज किया गया, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया गया इलेवेंथ प्लान से। उन्नीस सौ इकहत्तर में नॉर्थ ईस्ट काउंसिल की स्थापना करी गई। तो जैसे रीजनल काउंसिल्स होती हैं, western zone council, northern zone council, वैसे ही नॉर्थ ईस्ट काउंसिल अलग है और इसे रिस्ट्रक्चर किया गया दो हज़ार दो में as a regional planning body for north east region. फिर social and infrastructure development fund है, ये फाइनेंस मिनिस्टर का पैकेज है, दो हज़ार आठ नौ में दिया गया। प्लान स्कीम आई एडवोकेसी एंड पब्लिसिटी और प्लान स्कीम कैपेसिटी बिल्डिंग और टेक्निकल असिस्टेंस, ये भी सारे पैसे हैं जो दिए गए थे कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, यानी स्किल डेवलपमेंट है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, इन सभी वर्क्स के लिए पैसे दिए गए।
एशियन डेवलपमेंट बैंक ने नॉर्थ ईस्ट में रोड्स बनाने का स्पेशल इन्वेस्टमेंट प्रोग्राम स्टार्ट किया है और वर्ल्ड बैंक ने भी north east rural livelihood project start किया था। तो लाइवलीहुड के लिए वर्ल्ड बैंक और रोड्स बनाने के लिए एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने स्पेशल पैसा दिया। North east industrial investment and promotion policy 2007 लाई गई। Border area development project BADP scheme को यहाँ लागू किया गया। Hill area development programme in the north east region. तो आप देखेंगे केंद्र सरकार की कई स्कीम्स हैं, बहुत सारी स्कीम्स हैं। आपके लिए मेरा एक क्वेश्चन है यहाँ पे, इतनी स्कीम्स होने के बावजूद धरातल पे नॉर्थ ईस्ट में आपको डेवलपमेंट देखने को क्यों नहीं मिल रहा? तो इसके आंसर में आपको 100 शब्द लिखने हैं, 10 पॉइंट लिखने हैं कम से कम। अब आप इन 10 पॉइंट में ये लिखिए, देखिए सबसे पहला चैलेंज है वहाँ पे ज्योग्राफी। ज्योग्राफी बहुत टफ है, टेरेन काफ़ी टफ है, हिली एरिया है, फॉरेस्टेड एरिया है, रोड्स बनाना, पावर प्रोजेक्ट्स लगाना, पावर लाइंस लगाना बहुत मुश्किल काम है। फिर आप लिखिए स्टेबिलिटी। अगर किसी कॉन्ट्रैक्टर को ये खतरा है कि उसके कर्मचारियों को कोई धमकी देगा, एक्सटॉर्शन के पैसे मांगेगा या फिर जान से मार देगा, तो फिर कोई भी कॉन्ट्रैक्टर इतनी आसानी से वहाँ काम करने को तैयार नहीं होगा। तो दूसरा है सिक्योरिटी सिचुएशन। अब ये देखो एक कैच 22 सिचुएशन है, जब तक सिक्योरिटी नहीं होगी तब तक डेवलपमेंट नहीं होगा, जब तक डेवलपमेंट नहीं होगा तब तक सिक्योरिटी नहीं होगी। तो ये एक ऐसा साइकिल है जो कहीं ना कहीं सरकार को तोड़ना पड़ेगा और इसी ये साइकिल तोड़ना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। तो आपको ये पॉइंट्स लिखने हैं कि एक तो टेरेन, फिर दूसरा सिक्योरिटी सिचुएशन, फिर आप ये लिखिए कि स्कीम्स अभी आनी स्टार्ट हुई हैं 10 साल 20 साल में, तो इन्हें इंप्लीमेंट करने में समय लगता है, तो धीरे-धीरे आपको रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। जब ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था तब भी कोई एक साल के अंदर उसका फ़ायदा देखने को नहीं मिला था, 10 साल लगे थे, 15 साल लगे थे पंजाब जैसे एरियाज़ को प्रॉस्पर करने के लिए। तो थोड़ा सा समय लगता है गवर्नमेंट की स्कीम्स को ग्राउंड लेवल पे दिखने में, उनके फ़ायदे दिखने में। और उसके बाद आपको ये लिखना है कि करप्शन, करप्शन को अच्छा पॉइंट आप बनाइए, करप्शन काफ़ी एक पॉइंट है। पैरेलल इकोनॉमी चलती है नॉर्थ ईस्ट में, एक्सटॉर्शन रैकेट है, मैंने आपको बताया था, टैक्स लेते हैं एनएससीएन जैसे संगठन खुद अपने लेवल पे हफ्ता वसूली या टैक्स वसूलते हैं, तो वो पैरेलल इकोनॉमी पे आप लिख सकते हैं। ये सारी जो चीज़ें हैं ये इन डेवलपमेंट स्कीम्स को ग्राउंड लेवल पर इम्प्लीमेंट होने में रोक रही हैं। फिर आते हैं काउंटर टेररिज्म के खिलाफ सरकार क्या कदम ले रही है और क्या कदम लिए जाने चाहिए। तो पहली चीज़ है कम्युनिकेशन एंड कनेक्टिविटी, कि कम्युनिकेशन को सुधारा जाए, कनेक्टिविटी को बढ़ाया जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारा जाए, इंसर्जेंट ग्रुप्स के साथ बातचीत करी जा रही है। फिर सेंट्रल फोर्सेस और स्टेट फोर्सेस यानी पुलिस के बीच में तालमेल बिठाया जा रहा है ताकि टैक्टिकल रिस्पॉन्स बेटर हो। Law and criminal justice system अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। ये तो आप कॉमन पॉइंट बना लो, कहीं पे भी आपको लिखना है सिक्योरिटी सिचुएशन में तो हर जगह लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन अच्छी होनी चाहिए, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम फास्ट होना चाहिए। अगर किसी ने कोई गुनाह किया तो उसे तुरंत सज़ा मिलनी चाहिए, टाइमली सज़ा मिलनी चाहिए और अप्रोप्रिएट सज़ा मिलनी चाहिए। तो अगर कोई आतंकवादी हमला होता है तो उसका, उसकी जाँच हो और गुनहगारों को समय पर सज़ा दी जाए। फिर zero tolerance policy towards violence, जो हिंसा करेगा उसके खिलाफ कोई भी, उसके खिलाफ सरकार सॉफ्ट एक्शन नहीं लेगी, उसके खिलाफ हमेशा हार्ड एक्शन लिया जाएगा। हाँ, जो हिंसा छोड़ के जो भी संगठन बातचीत के लिए तैयार होता है उसके खिलाफ सरकार ज़रूर उसके खिलाफ आर्मी या फिर आर्म्ड फोर्सेस का इस्तेमाल नहीं करेगी। फिर कल्चरल इंटरेक्शन बढ़ाने की ज़रूरत है पूरे देश के साथ, टूरिज्म जो पर्सन टू पर्सन एक्सचेंज है, पीपल टू पीपल एक्सचेंज है, उसे बढ़ाने की ज़रूरत है। सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट बढ़ाने की ज़रूरत है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट की ज़रूरत है और गवर्नमेंट की प्रेजेंस हर जगह महसूस होनी चाहिए। जो दूर दराज के गांव के पहाड़ों में इलाके हैं वहाँ पे ये ना लगे कि सरकार यहाँ पे स्कूल हॉस्पिटल कुछ मुहैया नहीं करा रही, जो भी फैसिलिटी है वो इंसर्जेंट्स द्वारा या आतंकवादी संगठनों द्वारा या एनएससीएन जैसे संगठनों द्वारा दी जा रही है। डिसेंट्रलाइजेशन दी जानी चाहिए, सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा विकेंद्रीकरण करना है पावर्स का, लेकिन अलर्ट रहते हुए। ऐसा नहीं है कि आप हंड्रेड परसेंट पावर ऑटोनॉमस काउंसिल्स को दे दें और वहाँ पे सरकार का, केंद्र सरकार या राज्य सरकार का कंट्रोल पूरी तरह से चला जाए। एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी सुधारनी है, प्रो पीपल गवर्नेंस होनी चाहिए, हाई कोर्ट सेटअप करने हैं मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा। क्या ये पॉइंट सही है? याद करो पॉलिटिकल लेक्चर, इन तीनों जगहों पे हाई कोर्ट सेटअप हो चुके हैं। 2013 में ऑलरेडी ये स्टेप लिया जा चुका है। लेटेस्ट भारत के जो हाई कोर्ट है वो इन तीनों राज्यों के अंदर है, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, इसलिए मैंने जानबूझ के ये पॉइंट डाला था। फिर coping up with regional aspirations, तो जहाँ यहाँ पे राज्य की डिमांड है तो सरकार को शांति से सुनना चाहिए और जो सही है वहाँ पे राज्य की डिमांड जायज़ है वहाँ राज्य का दर्जा देना भी चाहिए। फिर अगला टॉपिक है कि आफ्सपा को हटाया जाए या नहीं, armed forces special powers act को हटाना सही है या नहीं। तो भारत की जो आर्मी है वो बहुत ही मुश्किल हालातों में वहाँ पे काम कर रही है उत्तर पूर्व भारत के अंदर। तो कई बार स्ट्रेस के कारण इस तरह की घटनाएं हो जाती हैं जहाँ पे आर्मी को एक्शन नहीं लेना चाहिए, वहाँ पे अननेसेसरी एक्शन ले लिया जाता है। तो इसमें कई बार सिविलियंस भी बीच में आ जाते हैं और कई सिविलियंस की डेथ हुई है, ये बात सच है। लेकिन आर्मी को अपने आप भी बहुत एक भारी कीमत चुकानी पड़ी है। हज़ारों भारत के सैनिक उत्तर पूर्व में शहीद हुए हैं, खास करके गुरिल्ला अटैक्स में, जो छुपकर घात लगाकर हमला किया जाता है पहाड़ों में। 2015 के अंदर भी मणिपुर में एक ऐसा ही अटैक हुआ था, काफ़ी घातक अटैक था, उसमें भारत के 20 जवान मारे गए थे, लगभग 18 या 20 जवान मारे गए थे। तो ये जो घात लगाकर अटैक्स होते हैं ये आर्मी पर भी काफ़ी नुकसानदायक हैं, मोराल के लिए बहुत नुकसानदायक हैं। तो आर्मी को भी अपने ऑपरेशंस इस तरह से चलाने पड़ते हैं जहाँ सिविलियंस को कई बार परेशानी होती है, क्योंकि सिविलियंस और गुरिल्लास के अंदर फ़र्क करना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह की जो डिमांड है insurgency की, उसके कारण आफ्सपा वहाँ पे ज़रूरी है। लेकिन आफ्सपा के खिलाफ कई प्रोटेस्ट चल रहे हैं कई स्टेट्स में, जिनमें से सबसे फेमस था इरोम शर्मिला चानू की भूख हड़ताल जो 16 साल चली। इरोम शर्मिला एक जवान लड़की थी जिसके भाई को मार दिया गया था आर्मी द्वारा और उसके और आर्मी के जवानों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया क्योंकि आफ्सपा के तहत उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती थी। तो इरोम शर्मिला ने सोलह साल तक भूख हड़ताल करी कि आफ्सपा को हटाया जाए और फाइनली इन्होंने दो हज़ार सोलह में अपनी हंगर स्ट्राइक हटा दी। 2017 आई थिंक या 17 में जब चुनाव थे मणिपुर में, उस समय उन्होंने अपनी हंगर स्ट्राइक को ख़त्म कर दिया। जी हाँ, 2017 में। लेकिन 16 साल तक की चली इस हंगर स्ट्राइक ने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, दुनिया की सबसे लंबी भूख हड़ताल हो गई है। और ये है इरोम शर्मिला चानू, ये रेजिस्टेंस की एक बहुत पावरफुल इमेज है पूरी दुनिया में। तो अब ये बात सही है कि सिक्योरिटी फोर्सेस द्वारा कई बार मानवाधिकारों का हनन हो जाता है, लेकिन जो इंसर्जेंट ग्रुप्स एक्टिव हैं और जितने ज़्यादा इंसर्जेंट ग्रुप्स एक्टिव हैं नॉर्थ ईस्ट में, उसके कारण आफ्सपा को हटाना एडवाइजेबल नहीं है। अब मैंने यहाँ पे स्टार क्यों लगाया है, क्योंकि ये जो ओपिनियन है ये बदल सकता है, पर्सन टू पर्सन चेंज हो सकता है। आप चाहें, आपका पर्सनल अगर ओपिनियन है कि आफ्सपा हटाया जाए तो आप उसके फेवर में अच्छे पॉइंट्स लिखिए, और अगर आप चाहते हैं कि आफ्सपा ना हटाया जाए तो आप उसके भी फेवर में अच्छे पॉइंट्स लिखिए। ये पॉइंट्स आपको कहाँ से मिलेंगे? बहुत सारे एडिटोरियल्स आते हैं, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मैं भी आपको बता रहा हूँ, और समय-समय पर एडिटोरियल्स में डिमांड्स जो हैं या फिर सिचुएशन है वो चेंज होती है, तो कुछ लेटेस्ट पॉइंट ऐड होते हैं, तो आपको अपने आंसर्स में वो भी ऐड करने हैं, और वो उस उनको आंसर में ऐड करने के लिए पहले आपको अपने नोट्स में ऐड करना होगा। तो देखिए, आफ्सपा हटाने के फेवर में क्या पॉइंट्स हैं। कई सारे पुराने रिटायर्ड आर्मी जनरल्स जो हैं वो कहते हैं कि आफ्सपा की ज़रूरत नहीं है। आफ्सपा आर्मी के जवानों को थोड़ा सा केयरलेस बना देता है, जहाँ पे पूरी जांच पड़ताल करने के बाद किसी को अरेस्ट किया जाए या किसी पे फायर किया जाए, उससे पहले ही उस पर फायर कर दिया जाता है, क्योंकि आफ्सपा का प्रोटेक्शन मिला हुआ है। तो ये आर्मी के खुद के लिए घातक है, इसीलिए आफ्सपा हटा देना चाहिए। दूसरी चीज़, जब तक आफ्सपा रहेगा तब तक आर्मी के खिलाफ ह्यूमन राइट्स अब्यूज़ के केसेस लगते रहेंगे। अगर आफ्सपा हटता है तो आर्मी के जवान, आर्मी के ऑफिसर्स खुद अपने आप बहुत डबल सतर्क हो जाएंगे कि हमें कहीं भी सिविलियंस को हार्म नहीं करना है। तो ये एक अच्छी चीज़ होगी। तो ये कहना है आर्मी के कुछ रिटायर्ड जनरल्स का। लेकिन ज़्यादातर जो सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं भारत सरकार के, उनका ये मानना है कि आफ्सपा को रखा जाए, क्योंकि आफ्सपा आर्मी को एक बहुत पावरफुल टूल देता है सर्च एंड सीजर का। अब अगर आर्मी हर घर में घुसने से पहले वारंट लेने चली गई कोर्ट में, तो फिर कहीं पे सर्च एंड सीजर हो नहीं पाएगा, हर जगह आतंकवादी पहले ही भाग जाएंगे। तो मेन जो पावर है वो सर्च एंड सीजर का, किसी को भी रोक के चेक करने का, वो पावर नॉर्थ ईस्ट और कश्मीर जैसे एरियाज़ में बहुत ज़रूरी है। लेकिन कुछ चेंजेस ज़रूर लाने चाहिए। आफ्सपा के होने के बावजूद फोर्सेस, एक बीच का रास्ता ये है कि फोर्सेस के खिलाफ एक्शन लिया जाए, जहाँ भी आर्मी जवान गलत करते हैं, गलती करते हैं, वहाँ उन्हें अकाउंटेबल रखा जाए, उन्हें कोर्ट मार्शल हो या फिर उनका कोर्ट में जो भी मिलिट्री कोर्ट्स में जो भी सज़ा दी जाती है वो दी जाए। कुल मिलाकर जनता में ये मैसेज जाना चाहिए कि हाँ, आर्मी का जवान या आर्मी का ऑफिसर भी अकाउंटेबल है, उसके द्वारा लिए गए एक्शंस पे कुछ ना कुछ रिएक्शन होगा। यानी अगर आप गलत करते हैं, किसी सिविलियन को मार देते हैं, तो फिर उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। अभी इस तरह का मैसेज नहीं जा रहा है।
अब यहाँ पे आपका पर्सनल ओपिनियन दोनों तरफ झुक जा सकता है, तो आप you are free to write it. UPSC या फिर अन्य कोई भी एग्जाम आपको ये नहीं कहेगा कि आपका ओपिनियन यही होना चाहिए। हाँ, मे बी अगर आप सी अगर आप सी ए सी ए पी एफ का इंटरव्यू दे रहे हैं, वहाँ पे ये एडवाइजेबल रहेगा कि आप यही कहें कि आफ्सपा रखा जाए, क्योंकि अगर आप वहाँ पे एंटी आफ्सपा स्टांस लेते हैं तो इंटरव्यू में थोड़ी सी शायद दिक्कत हो सकती है, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। लेकिन हो सकता है अगर न्यूट्रल हो इंटरव्यूअर्स तो उसको नेगेटिव वे में भी ना ले, लेकिन आंसर राइटिंग में ज़रूर आप दोनों में से कोई भी स्टांस ले सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट भी कई बार कह चुका है कि आफ्सपा को जो है थोड़ा सा रेगुलेट करने की ज़रूरत है, और अगर आफ्सपा बहुत लंबे समय तक चलता है तो इसका मतलब है कि आर्मी और भारत सरकार फेल हो रहे हैं। तो क्योंकि सुप्रीम कोर्ट और ख़ुद पूर्व रिटायर्ड जनरल्स कह चुके हैं कि आफ्सपा हटाया जाए, तो इसीलिए आप भी अगर लिखते हैं तो ये गलत नहीं होगा। ओके, फिर एक डायलॉग की ज़रूरत है सभी स्टेक होल्डर्स के बीच में कि आफ्सपा हटाया जाए या नहीं। कुछ एग्जांपल्स हैं हमारे पास कि आफ्सपा हटाया गया था, जैसे मणिपुर में अगस्त 2004 में आफ्सपा हटाया गया, सिटी में, इम्फाल सिटी के अंदर हटाया गया था क्योंकि काफ़ी प्रोटेस्ट हुए थे उसके खिलाफ, तो सिटी में हटाया गया और उसके बाद से सिचुएशन कंट्रोल में है पिछले पंद्रह सालों में। तो इसी इस ये दिखाता है कि हाँ, अन्य एरियाज़ में भी धीरे धीरे हटाया जा सकता है, एक साथ पूरी तरह से हटाना ज़रूरी नहीं है। अगर आप हटाते भी हैं तो भी सी ए पी एफ, आर्मी, इन सबको ऑन बोर्ड लें, उनसे बात करें, उनसे पूछें कि क्या टाइम फ्रेम है, उसके बाद हम हटाएं, उसके बाद ये निर्णय लिया जाए।
तो ये था नॉर्थ ईस्ट में insurgency की हिस्ट्री पर detailed video. Thank you very much for watching this. Have a great day.